हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Ncert Tutorial के ऊपर। और यहाँ पर इस वीडियो हम लोग पढ़ रहे हैं क्लास नाइन्थ के साइंस के चैप्टर नंबर थर्ड को, जिसका नाम है atoms and molecules. ठीक है, अब इस चैप्टर को हम लोग पढ़ने वाले हैं एनसीईआरटी बुक की मदद से लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन के साथ, यानी कि इस चैप्टर का कंप्लीट एक्सप्लेनेशन आपको मिलेगा पूरे लाइन बाय लाइन एनसीईआरटी के साथ में। ठीक है, तो यहां पर यह हमारे सीरीज का नाम है जिसका नाम है NCERT foundation series. NCERT foundation series क्या है, एक प्लेलिस्ट है हम कह सकते हैं, जिसमें कि आपको नाइन्थ और टेंथ में साइंस एसएसटी के सारे चैप्टर्स के NCERT line by line explanation आपको मिल जाएंगे। ठीक है, तो कोई भी चैप्टर आपको पढ़ना है तो ये प्लेलिस्ट है हमारे चैनल पर, जिसको कि आप जाकर के देख सकते हैं, जिसमें कि आपको सारे चैप्टर्स मिल जाएंगे। साथ में ये एक वीडियो मैं बनाऊंगा इस चैप्टर के ऊपर, जिसमें कि इस चैप्टर को हम लोग क्या करेंगे, notes के जरिए या फिर स्लाइड्सों के जरिए पढ़ाने की कोशिश करेंगे। तो ये वीडियो पढ़ने के बाद वो वीडियो आप जाकर देख सकते हैं, कुछ दिनों में वो वीडियो भी अपलोड हो जाएगा। ठीक है, आइए शुरू करते हैं चैप्टर हम लोग चैप्टर नंबर थर्ड, जिसका नाम क्या है, atoms and molecules. अब देखिए यहां पर ये जो चैप्टर है, ये चैप्टर चैप्टर नंबर वन और सेकंड चैप्टर का कंटिन्यूएशन है। यानी कि चैप्टर नंबर वन में हमने मैटर के बारे में पढ़ा था, बेसिक्स पढ़े थे कि भाई मैटर क्या होता है। तो मैटर के बारे में हमने जाना था कि कोई भी वस्तु, कोई भी चीज जिसका कुछ मास होता है और साथ में कुछ स्पेस धारण करता है या फिर स्पेस घेरता है, तो वो क्या होता है, मैटर होता है। साथ में वहां पर हमने मैटर का फिजिकल क्लासिफिकेशन पढ़ा था, सॉलिड, लिक्विड, गैस पढ़ा था। ठीक है, सेकेंड चैप्टर हमने जब शुरू किया तब हमने केमिकल प्रॉपर्टीज के आधार पर मैटर के क्लासिफिकेशन को देखा, यानी प्योर सब्सटेंसेस, यानी कि जो हमारे एलिमेंट होते हैं, कंपाउंड होते हैं, उनके बारे में जाना, और साथ में हमने मिक्सचर्स के बारे में भी जाना। तो वहां पर हमने बेसिक्स पढ़ लिए। अब हमारे सामने है chapter number third. Chapter number third में जो हमारी पूरी दुनिया है, यानी जो आसपास के जितने भी मैटर्स हैं वो बने किस प्रकार से हैं, उनका बेसिक स्ट्रक्चर क्या है, बेसिक फॉर्म क्या है, वो चीजें हम यहां पर पढ़ेंगे। और उन चीजों के लिए हमें atoms, molecules को समझना, पढ़ना बहुत ही जरूरी है। ठीक है, अब ये एटम क्या होता है, molecule क्या होता है, हम आगे पढ़ने वाले हैं। आइए कुछ बेसिक इंट्रोडक्शन हम लोग पढ़ लेते हैं इस चैप्टर का। तो यहां पर जब इस चैप्टर को शुरू करिएगा तो ये इंट्रोडक्शन मिलेगा। क्या यहां पर कह रहा है, कह रहा है कि ancient Indian and Greek philosophers have always wondered about the unknown and unseen form of matter. यानी कि जो इंडियन फिलोसफर्स थे, ग्रीक फिलोसफर्स थे, जो कि आज के हजारों साल पहले होते थे, उन्होंने मैटर के अनसीन फॉर्म और अननोन फॉर्म के बारे में बहुत ज्यादा सोचा, विचार किया कि भाई ये जो मैटर है ये बना कैसे है, इसके जो पार्टिकल्स हैं वो कैसे हैं। ये इस प्रकार की बहुत सारी बातों पर उन्होंने गौर किया, बहुत सारी बातें उन्होंने सोची।
इसके बाद वह क्या होता है, the idea of divisibility of matter was considered long back in India around 500 BC। हमने चैप्टर नंबर वन में पढ़ा था कि जो दुनिया के सारे मैटर हैं वो क्या किस चीज से बने हुए हैं, वो टाइनी पार्टिकल से बने हुए, छोटे-छोटे पार्टिकल से बने हुए हैं जिनका साइज बहुत ही स्मॉल होता है। और इस प्रकार के आइडिया को इंडिया में आज के ढाई हजार साल पहले 2500 इयर्स अगो यहां पर दे दिया गया था। लोग इसके बारे में डिस्कशन कर रहे थे। यहां पर एक इंडियन फिलोसफर थे जिनका नाम था महर्षि, महर्षि कनाद। इन्होंने ये एक पोस्टुलेट दिया, उन्होंने अपना एक थ्योरी सामने रखा। उन्होंने कहा कि जो हमारे आसपास के मैटर हैं, यानी कि जिसको उन्होंने पदार्थ कहा था, हिंदी में मैटर को पदार्थ कहते हैं, जो पदार्थ हैं अगर हम उसको स्मॉलर और स्मॉलर पार्टिकल में तोड़ते जाएं, मतलब कि मैटर का छोटा-छोटा टुकड़ा करते जाएं, तो आगे छोटा करते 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 हमें अल्टीमेटली एक समय ऐसा आएगा जब हम मैटर के पार्टिकल को और छोटा नहीं करने पाएंगे। मतलब हमारे पास स्मॉलेस्ट साइज ऑफ पार्टिकल हमारे पास होगा जिसको कि फर्दर डिवाइड नहीं किया जा सकेगा। और यहां पर इस प्रकार के पार्टिकल को उन्होंने क्या कहा, परमाणु कहा। मतलब कि जो पूरी दुनिया है, दुनिया में जितने भी मैटर हैं वो सब के वो सब बने हुए हैं छोटे-छोटे पार्टिकल से, और वो सबसे छोटा पार्टिकल जिसको कि फर्दर डिवाइड या फर्दर स्मॉल हम लोग नहीं कर सकते हैं, उसके लिए उन्होंने परमाणु शब्द का इस्तेमाल किया। परमाणु मतलब क्या? मतलब कि एटम, जिसको इंग्लिश में हम लोग एटम कहते हैं, वही हिंदी में परमाणु है। और परमाणु आ, आज का वर्ड नहीं है, ऐसा नहीं है कि 100 साल पहले परमाणु शब्द आया है, जी नहीं, बल्कि आज के दो हजार अढ़ाई हजार साल पहले इंडिया में परमाणु शब्द का इस्तेमाल होता था। अब इसी के बाद एक और इंडियन फिलोसफर आए जिसका नाम था पाकुड़ कात्यायन। इन्होंने इस चीज को आगे बढ़ाया, इसी थ्योरी को आगे बढ़ाकर क्या कहा, इन्होंने कहा कि देखिए जो ये पार्टिकल्स हैं, जो ये परमाणु हैं, ये नॉर्मली कंबाइंड फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। मतलब परमाणु परमाणु के रूप में एग्जिस्ट नहीं करता है, बल्कि कई सारे परमाणु आपस में आपस में मिलते हैं और आपस में मिलकर कंबाइंड करके आ, हमने आ, अभी तो हमें पता है कि कंपाउंड बनाते हैं, लेकिन इन्होंने क्या कहा था कि कंबाइंड फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, जो जिससे कि हमें अलग-अलग फॉर्म ऑफ मैटर प्राप्त होते हैं। ये इनका थ्योरी था। अब ये सोचिए कि आज के हजारों साल पहले यहां पर इस प्रकार के आइडियाज आ चुके थे, और ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंडिया में इस प्रकार के आइडियाज आए थे, बल्कि यहां पर अगर हम लोग ग्रीक फिलोसफर्स की बात करें तो उन्होंने भी इस प्रकार के आइडियाज दिए थे। जैसे डेमोक्रेटस और ल्यूसिपस जो थे, उन्होंने कहा यही चीज, लगभग ऐसा ही बात कहा कि अगर हम लोग मैटर को डिवाइड करने जाएं, मैटर को अगर हम बार-बार डिवाइड करते हैं तो हमें अंत में एक ऐसा समय आएगा जब मैटर को और डिवाइड हम लोग नहीं करने पाएंगे। क्यों भाई? क्योंकि हमारे पास मैटर का स्मॉलेस्ट पार्टिकल होगा जिसको कि हम लोग डिवाइड नहीं कर सकते हैं, ठीक है।
और डेमोक्रेटस ने इस प्रकार के पार्टिकल को क्या कहा? एटम कहा। जिस चीज को इंडिया में परमाणु कहा गया उसी को ग्रीक लोगों ने क्या कहा? एटम कहा, ठीक है। अब यहां पर ये सारी जो बातें हैं, ये सारे जो चीजें हैं कि एटम होता है, परमाणु होता है, एटम से पूरी दुनिया बनी हुई है, सारे मैटर बने हुए हैं, ये सारे सारे अभी तक क्या थे? सिर्फ और सिर्फ फिलोसफिकल कंसिडरेशन थे। मतलब कि लोग अपने फिलॉसफी के आधार पर, थिंकिंग के आधार पर ये सारी बातें कर रहे थे। यहां पर किसी भी तरीके का कोई एक्सपेरिमेंटल वर्क नहीं किया गया था, कोई एक्सपेरिमेंट नहीं किया गया था जो कि ये साबित कर दे कि ये जो बातें यहां पर बोली जा रही हैं ये सही है। मतलब क्या, ये सारी बातें क्या है, थ्योरी में बात हो रहा है, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़ें तो एटीन्थ सेंचुरी का समय आता है। एटीन्थ सेंचुरी के समय में जाकर एक्सपेरिमेंट होने शुरू होते हैं, रिसर्च होने शुरू होते हैं, तब इन बातों को साबित किया जाता है और यहां पर इनको एक्सपेरिमेंट के जरिए प्रूव किया जाता है। अब यहां पर यही कहता है कि by the end of eighteen century, eighteen century अंत होते होते तक जो साइंटिस्ट थे उन्हें पता चल गया कि भाई एलिमेंट क्या होता है और कंपाउंड क्या होता है। तो भाई चैप्टर, पिछला चैप्टर जो हम पढ़ रहे थे वहां पर भी एलिमेंट और कंपाउंड के बारे में हमने पढ़ा था कि भाई एलिमेंट क्या होता है, कंपाउंड क्या होता है। अब वहां पर क्या पढ़ा था, जरा सा अगर हम लोग रिवाइज कर लें तो हमारे लिए आगे बढ़ना ज्यादा आसान होगा। तो पिछला जब हम चैप्टर पढ़ रहे थे तो हमने देखा था कि दुनिया में कुल मिलाकर 118 एलिमेंट्स होते हैं और ये elements pure form of matter होते हैं, प्योर सब्सटेंसेस होते हैं, ठीक है। और यही एलिमेंट्स से मिलकर दुनिया के सारी चीजें बनी हुई हैं, चाहे वो कोई कंपाउंड हो या फिर कोई हमारा मिक्सचर हो या कोई दुनिया हो, जो भी आप देख रहे हैं हमारे आसपास, जो भी चीज आपको नजर आ रहा है वो किस चीज से बना हुआ है, इन्हीं एलिमेंट से बना हुआ है। जैसे यहां पर हम लोग का हाइड्रोजन है, वो क्या है, एक एलिमेंट है, ठीक है। और यहां पर ऑक्सीजन है, वो भी क्या है, एक एलिमेंट है। ये दोनों मिल जाते हैं तो क्या बन जाता है, H2O मिल जा, बन जाता है, जो कि हम लोग ड्रिंक करते हैं। साथ में कार्बन भी एक एलिमेंट है, ऑक्सीजन एलिमेंट है, ये दोनों मिलकर CO2 बना देते हैं। इसी प्रकार से ऑक्सीजन गैस जो O2 के रूप में प्रेजेंट होता है उसको हम लोग इनहेल करते हैं, कंज्यूम करते हैं। इसी के प्रकार से नाइट्रोजन हम लोग हमारे एटमोस्फेयर में होता है, ठीक है। तो यहां पर अगर आप देखें तो जो भी चीज आप दुनिया में देख रहे हैं वो सारी चीजें बनी किस चीज से हैं, इन्हीं एलिमेंट्स से बनी हुई हैं। यही एलिमेंट क्या करते हैं, कंपाउंड का फॉर्मेशन करते हैं, और एलिमेंट और कंपाउंड मिलकर क्या बनाते हैं, मिक्सचर बनाते हैं। और यहां पर ये सारी चीजें एलिमेंट, कंपाउंड और साथ में मिक्सचर क्या हो गए, मैटर हो गए। ये तो आपने पिछले चैप्टर में पढ़ लिया है। अब इसी चीज को आगे बढ़ें, आगे देखते हैं कि यहां पर क्या बात किया जा रहा है। तो यहां पर कहता है कि भाई देखो, कि यहां पर जब साइंटिस्ट लोगों को पता चल गया कि भाई देखो एलिमेंट और कंपाउंड में फर्क होता है, तो उनके मन में यह सवाल आने लगा कि जो एलिमेंट होते हैं वो कैसे और क्यों कंबाइन करते हैं, क्यों वो कंपाउंड फॉर्मेशन करते हैं, ये दुनिया कैसे बनी हुई है, एलिमेंट से बनी है तो एलिमेंट ऐसा क्यों करते हैं। इस प्रकार के सवाल लोगों के मनों में आने लगे। तो यहां पर एक व्यक्ति थे, एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था एंटोनी एल लवाइजर। इन्होंने एक प्रकार से LAW OF CHEMICAL COMBINATION दिया। इन्होंने ये एक्सप्लेन करने का कोशिश किया कि ये जो कॉम्बिनेशन होता है ये कैसे होता है, एलिमेंट कैसे मिलते हैं, कैसे कंपाउंड फॉर्मेशन करते हैं, क्या उसमें नियम कानून होते हैं, ये उन्होंने बताने की कोशिश की। तो यहां पर ये जो कानून इनके द्वारा दिया गया था, लॉज दिए गए थे, LAW OF CHEMICAL COMBINATION, ये एक प्रकार से केमिस्ट्री का बेसिस रखते हैं। यहीं से जो chemistry, atom, molecule, chemical reaction वगैरह की स्टडी हम लोग करना शुरू करते हैं, तो यहीं से वो शुरुआत होती है। अब आइए हम लोग क्या करते हैं, LAWS OF CHEMICAL COMBINATION पढ़ते हैं, जो कि यहां पर एंटोनी एल लॉयजर के द्वारा दिया गया था। ठीक है, अब यहां पर कहता है कि the following two laws of chemical combination were established after established after much experimentation by Lavoisier and Joseph L Proust. ठीक है, यहां पर दो साइंटिस्ट थे, लेवाइजर और साथ में जोसेफ एल प्राउस्ट। इन दोनों ने बहुत ज्यादा एक्सपेरिमेंट करके, बहुत सारे टेस्ट वगैरह करके यहां पर ये थ्योरी दिया था, ये दो लॉ दिए थे जो कि आप यहां पर पढ़ने वाले हैं। ठीक है, अब यहां पर अगर हम लोग देखें तो पहला लॉ हमारे सामने है। पहला लॉ यहां पर क्या कहता है? पहला लॉ है हमारा law of conservation of mass. अब ये क्या कह रहा है भाई? यहां पर कह रहा है, सिंपल अगर हम लॉ सबसे पहले जान ले, समझ लें, तो यहां पर कह रहा है कि जब भी कहीं भी केमिकल रिएक्शन होता है, कहीं भी कोई भी केमिकल रिएक्शन हो, तो वहां पर मास को ना तो हम लोग क्रिएट कर सकते हैं और ना ही डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि अगर कहीं भी केमिकल रिएक्शन हो रहा है तो केमिकल रिएक्शन में हम लोग जितना रिएक्टेंट डालेंगे उतना ही हमें प्रोडक्ट मिलेगा। अब भाई केमिकल रिएक्शन क्या होता है ये आपको पता होगा, नहीं पता है तो हम लोग क्या कर लेते हैं, शॉर्ट में केमिकल रिएक्शन को समझ लेते हैं, देख लेते हैं। जैसे केमिकल रिएक्शन क्या होता है, आपके आसपास कहीं भी कोई केमिकल चेंज हो रहा है तो वहां पर केमिकल रिएक्शन हो रहा है। जैसे कि अगर हम लोग बात करें तो मैग्नीशियम को अगर हम लोग ऑक्सीजन से बर्न कराते हैं तो एमजीओ बन रहा है। ये क्या है? ये एक प्रकार का केमिकल रिएक्शन है। यहां पर मैग्नीशियम और ऑक्सीजन को हमने क्या किया, आपस में रिएक्ट कराया, मैग्नीशियम को हमने जला दिया तो क्या बन गया, मैग्नीशियम ऑक्साइड बन गया। ये हमारा प्रोडक्ट है। ये क्या है, एक प्रकार का केमिकल रिएक्शन है, समझ गए। इसी प्रकार से अगर हम देखें तो हमारे आसपास बहुत सारे केमिकल चेंज होते हैं और वहां पर केमिकल रिएक्शन भी होता है, समझ गए। तो केमिकल रिएक्शन जब भी होगा वहां पर मास को ना तो हम लोग क्रिएट कर सकते हैं और ना ही डिस्ट्रॉय कर सकते हैं।
ये यहां पर रूल दिया गया था, ठीक है। अब ये रूल क्या है, क्यों ये कह रहा है, क्या इसका मतलब है, आइए समझते हैं। इसका मतलब अगर हम लोग देखें तो यहां पर कहता है कि भाई देखो, रिएक्शन में जो रिएक्टेंट होगा उसका जितना हम लोग वजन देंगे, जितना मास होगा, उतने ही मास का हमें प्रोडक्ट मिलेगा। अगर मान लीजिए कि हम लोग 10 ग्राम मैग्नीशियम यूज होता है रिएक्शन में और 2 ग्राम ऑक्सीजन यूज होता है, तो एमजीओ जो बनेगा वो हमेशा 12 ग्राम होगा, 12 ग्राम से कम या ज्यादा नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि यहां पर रिएक्टेंट हमारा 12 ग्राम का है। अब इसी चीज को प्रूफ करने के लिए, ये जो लॉ है, इसी लॉ को प्रूफ करने के लिए यहां पर आपको एक एक्सपेरिमेंट दिया गया है। एक्सपेरिमेंट क्या है? एक्सपेरिमेंट है यानी कि एक्टिविटी है। एक्टिविटी है 3.1। यहां पर कहता है कि आपको ये तीन सेट दिए गए हैं, तीन सेट में से कोई भी एक सेट ले लेना है, यानी कि एक्स और वाई आपको इन तीनों सेट में से उठा लेने हैं। सबसे पहला सेट है कॉपर सल्फेट और सोडियम कार्बोनेट, दूसरा है बेरियम क्लोराइड और सोडियम सल्फेट, और तीसरा है लीड नाइट्रेट और सोडियम क्लोराइड। तो यहां पर हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहला वाला ले लेते हैं कॉपर सल्फेट और सोडियम कार्बोनेट। अब कॉपर सल्फेट यानी कि हमारा एक्स हो गया और सोडियम कार्बोनेट मतलब कि वाई हो गया, ठीक है। यहां पर इस रिएक्शन को हम लोग जरा लिख लेते हैं क्योंकि ये रिएक्शन हम लोग यहां पर करवाने वाले हैं, ठीक है। इस रिएक्शन को हम लोग देख लेते हैं यहां पर कैसा रिएक्शन हो रहा है, केमिकल रिएक्शन हो रहा है। तो यहां पर केमिकल रिएक्शन अगर मैं लिखूं तो कॉपर सल्फेट मतलब CuSO4, ठीक है, और यहां पर सोडियम कार्बोनेट है Na2CO3, ये दोनों आपस में रिएक्ट कर रहे हैं। जब रिएक्शन हो जाएगा तो क्या बन जाएगा, Na2SO4 बन जाएगा और साथ में क्या बन जाएगा, CuCO बन जाएगा। ये हमारा रिएक्शन हो रहा है। अब इस रिएक्शन को हम लोग को कैसे करवाना है एक्टिविटी में, तो यहां पर एक्टिविटी में बोलता है कि आपको क्या करना है, एक कोनिकल फ्लास्क ले लेना है, जो कि कोनिकल फ्लास्क आप यहां पर देख रहे हैं, ये कोनिकल फ्लास्क है, और यहां पर आपको एक, एक इग्निशन ट्यूब ले लेना है। अब देखिए इग्निशन ट्यूब जो होता है वो एक प्रकार का टेस्ट ट्यूब होता है, लेकिन इसको इस प्रकार से बनाया जाता है कि ये ज्यादा हीट झेल सके, इसको ज्यादा गर्म किया जा सकता है, ठीक है। ये यही अंतर है इग्निशन ट्यूब और टेस्ट ट्यूब में, ठीक है। तो यहां पर आपको क्या कह रहा है, आपने लिया क्या, कॉपर सल्फेट और साथ में सोडियम कार्बोनेट, इसका इन दोनों का आपको क्या करना है, 5% सॉल्यूशन तैयार करना है। 5% सॉल्यूशन कहने का मतलब क्या है, मतलब कि 5% कॉपर सल्फेट रहेगा और साथ में 95% वाटर रहेगा, और उसी प्रकार से सोडियम कार्बोनेट 5% रहेगा और 95% आपका क्या रहेगा, 95% आपका वाटर रहेगा। अब यहां पर 5% सॉल्यूशन तैयार करने के लिए आपको क्या करना है, 10 ml वाटर में तैयार करना है, यानी कि 10 ml वाटर लीजिए, उसका 5% आप कॉपर सल्फेट का और 10 ml वाटर आपको और साथ में सोडियम कार्बोनेट 5% सॉल्यूशन, दोनों आपने तैयार कर लिया, ठीक।
अब यहां पर आपको जो सॉल्यूशन Y है उसका थोड़ा सा अमाउंट कॉनिकल फ्लास्क में लेना है, यानी कि जो सोडियम कार्बोनेट है उसका थोड़ा सा अमाउंट इसमें डालना है। अब यहां पर मैं एक्सपेरिमेंट कराकर दिखा नहीं रहा हूं क्योंकि हम लोग थ्योरी पर फोकस कर रहे हैं ज्यादा, ठीक है। तो यहां पर क्या करना है, सोडियम कार्बोनेट का 5% सॉल्यूशन थोड़ा सा आप इसमें लीजिएगा, ठीक है। और इसके बाद कहता है कि कुछ सॉल्यूशन एक्स का इग्निशन ट्यूब में ले लीजिए, यानी कॉपर सल्फेट का थोड़ा सा सॉल्यूशन आप इस इग्निशन ट्यूब में ले लीजिए, ठीक है। इसके बाद कहता है कि इग्निशन ट्यूब को अच्छे से फ्लास्क में रख दीजिए, हैंग कर दीजिए। कैसे हैंग करना है? इस प्रकार से हैंग करना है। अब यहां पर देखिए कॉनिकल फ्लास्क है, अब यहां पर मेरे पास कॉर्क नहीं है इसलिए मैंने आपको दिखाने के लिए रबर यहां पर ये कॉटन का यूज किया है। आपको क्या करना है, रस्सी से बांधकर इसको इसमें हैंग कर देना है। इस प्रकार से आप हैंग कर दीजिए और साथ में यहां पर इसको ऐसे पैक कर दीजिए, बंद कर दीजिए। अब यहां पर इस पूरे सेटअप का आपको क्या करना है, वजन तौल लेना है। इसमें जो सॉल्यूशन है, जो यहां पर सारा सिस्टम है, सेटअप है, सब चीज का आपको क्या कर लेना है, वेट ले लेना है, यहां पर उसका वजन तौल लेना है। अब वजन जब आप तौल लेंगे तो इसके बाद आप क्या करेंगे, इसका जो इग्निशन ट्यूब है इसको अंदर रस्सी से जो आपने बांध कर रखा है उसको आप गिरा दीजिएगा और यहां पर एक्स और वाई जो है यानी कॉपर सल्फेट और साथ में एक और कौन था भाई, यहां पर सोडियम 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 कार्बोनेट, इन दोनों को आपस में रिएक्ट आप करवा दीजिएगा। जब रिएक्शन हो जाएगा तब फिर से आपको वजन तौल लेना है और यहां पर जब आप दोनों बार वजन तौलेंगे तो आपको दोनों बार वजन क्या होगा, बराबर मिलेगा। एक कंडीशन क्या, रिएक्शन से पहले, और दोबारा आपने वजन कब तौला, रिएक्शन होने के बाद, दोनों बार आपको वेट बराबर मिलेगा। ये हमारा क्या प्रूफ करता है, हमारा पहला लॉ प्रूफ करता है, यानी कि जो यहां पर मास है उसको ना तो क्रिएट किया जा सकता है और ना ही डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। सिंपल मतलब कि जितना रिएक्टेंट हम लोग डालेंगे उतना ही हमें प्रोडक्ट मिलेगा। यानी कि अगर हम लोग देखें यहां पर ये जो रिएक्शन हो रहा है, इस रिएक्शन में जितना हम लोग इधर डालेंगे उतना ही हमारा इधर मिलेगा। अगर हम लोग 10 ग्राम और 10 ग्राम दोनों ले रहे हैं, दोनों का रिएक्शन हो रहा है, तो यहां पर भी टोटल हमारा 20 ग्राम मिलेगा। मतलब यहां पर क्या हुआ, मतलब कि यहां पर जो ये फॉर्म है, नया सब्सटेंस भले ही बन गया, लेकिन उसका वजन जो है, मास जो है, वो चेंज नहीं हो सकता है। समझ गए, ये पहला लॉ हो जाता है। इसके बाद आगे बढ़ें तो आगे हमारे सामने क्या है, दूसरा लॉ है। दूसरा लॉ क्या कहता है, लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन। ये क्या कह रहा है भाई, यहां पर कह रहा है कि Lavoisier along with other scientist noted that many compounds were composed of two or more elements, each such compound has same elements in the same proportion irrespective of where the compound came from और हु प्रिपेयर्ड इट। अब यहां पर कहता है कि देखिए जो लवाइजर थे उन्होंने और साथ में बहुत सारे दूसरे साइंटिस्ट ने जब बहुत सारी स्टडीज किए, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए, तो इनको पता चला कि बहुत सारे कंपाउंड जो होते हैं उसमें दो या दो से ज्यादा एलिमेंट होते हैं। बहुत सारे कंपाउंड, उदाहरण क्या है भाई, सिंपल सा उदाहरण है जो कि CO2 आप देखते हैं, CO2 में कार्बन है, ऑक्सीजन है। H2O आप देखते हैं, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है। इसी प्रकार से आप अगर NO2 देखें तो NO2 में नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है। और भी बहुत सारे कंपाउंड होते हैं जिसमें कि दो एलिमेंट होते हैं या फिर दो से ज्यादा एलिमेंट होते हैं, ठीक है। अब यहां पर कहता है कि यहां पर जो ये कंपाउंड हैं, ये कंपाउंड आप कहीं से भी लेते आइए दुनिया में, चाहे इंडिया का कंपाउंड हो या फिर चाइना का या अमेरिका का या फिर मार्स पर से लेते आइए, अगर कार्बन डाइऑक्साइड है तो उसका यही प्रोपोर्शन होगा, यही रेशियो रहेगा, एक कार्बन होगा, दो ऑक्सीजन के एटम होंगे। इसी प्रकार से H2O में एक हाइड्रो, दो हाइड्रोजन होगा, एक ऑक्सीजन होगा, ये हर जगह होगा। समझ गए? कहीं से भी आप लेकर आइए H2O, कहीं से CO2 लेकर आइए, कहीं से NO2 लेकर आइए, सेम चीज होगा। अब यहां पर आप बोलेगा सर CO2 के जगह CO3 हो गया तो, तो CO3 भाई दूसरा चीज होता है, वो दूसरा आपको कंपाउंड बन गया, वो CO2 नहीं है। इसी प्रकार से आप बोलेगा H3O हो गया तो भाई वो अगर हुआ तो वो नया कंपाउंड बन गया, वो उसमें प्रॉपर्टीज दूसरी होंगी, वो H2O वाली और CO2 वाली प्रॉपर्टीज इनमें नहीं होंगी। तो यहां पर यह बात हो रहा है कि अगर आपको CO2 चाहिए, CO2 की प्रॉपर्टी चाहिए, तो हमेशा वो CO2 के फॉर्म में रहेगा। CO3 हो जाए या C2O हो जाए या फिर कुछ भी हो जाए ना, तो वो चीज आपको नया कंपाउंड बन जाएगा, नए प्रॉपर्टीज के साथ बन जाएगा। समझ गए? तो यहां पर यही कहता है कि अगर यहां पर कोई कंपाउंड हम लोग दुनिया में कहीं से उसको प्राप्त करते हैं तो वो कंपाउंड जो होगा उसका जो एक प्रकार से प्रोपोर्शन होगा वो हर जगह पर सेम होगा। अगर उस कंपाउंड को हम लोग इंडिया से लाएं या फिर आपके घर में से लें या फिर बाहर से लें, चाइना से लाएं, अमेरिका से लाएं, कहीं से लाएं, उसका प्रोपोर्शन सेम होगा और साथ में उसका एक प्रकार में सेम कंपाउंड सेम प्रोपोर्शन में, sorry same element same proportion में उसमें रहेंगे। जैसे यहां पर आपको उदाहरण क्या देता है, उदाहरण के लिए यहां पर बोलता है कि जैसे कि मान लीजिए H2O की हम लोग बात करते हैं, तो H2O यानी कि जो वाटर है, इसको अगर हम लोग तोड़ते हैं, इसको अगर हम लोग देखें तो यहां पर जो ऑक्सीजन है और हाइड्रोजन है ये हमेशा वन is to eight के रेशियो में प्रेजेंट होता है। समझ गए? मतलब कि अगर हम 9 ग्राम हाइड्रोजन को डिकंपोज करें तो 1 ग्राम हाइड्रोजन मिलेगा और 8 ग्राम ऑक्सीजन मिलेगा। ये हमेशा मिलेगा। आप कहीं से भी H2O लेकर आइए, अपने घर का H2O लीजिए या फिर चाइना का लीजिए, अमेरिका का लीजिए, कहीं से लीजिए, तो अगर आप ऐसा करते हैं, अगर आप 9 ग्राम H2O को तोड़ते हैं तो आपको 1 ग्राम हाइड्रोजन और दो ग्राम, सॉरी, 8 ग्राम ऑक्सीजन मिलेगा।
ऐसा क्यों होगा? क्योंकि यहां पर अगर हम लोग देखें तो यह चीज अभी आपको नहीं पढ़ना है, आगे पढ़ना है कि जो हाइड्रोजन होता है उसका वेट एक यूनिट माना जाता है, एक यूनिट हाइड्रोजन का वेट, तो दो हाइड्रोजन है इंटू टू, और साथ में ऑक्सीजन का वेट होता है 16 यूनिट, ठीक है। तो ये कुल मिलाकर 18 यूनिट हो गए। तो यहां पर टू इज टू सिक्सटीन इनका वेट हो गया, तो यानी कि वन इज टू एट का इनका रेशियो है वेट का, समझ गए। तो ये यहां पर क्या है, वेट का रेशियो है, वन इज टू एट रेशियो है, ठीक है। अब ये वन इज टू एट रेशियो है, ये आपको कहां होगा, कहीं भी होगा, आप दुनिया में कहीं से एच टू ओ लेकर आइए, आपको वन इज टू एट का रेशियो मिलेगा, ठीक है। इसी प्रकार से अगर हम लोग अमोनिया देखें जिसका क्या होता है, एन एच थ्री होता है, एन एच थ्री को अगर हम लोग तोड़ेंगे तो वहां पर फोर्टीन इज टू थ्री का रेशियो मिलेगा, क्योंकि नाइट्रोजन का जो वेट होता है वो 14 यूनिट होता है और हाइड्रोजन का 1 यूनिट होता है, 3 हाइड्रोजन है तो 3 यूनिट हो गया, फोर्टीन इज टू थ्री का रेशियो मिलेगा अगर हम मास के हिसाब से देखें। अब यहां पर देखिए बोलेगा सर ये मास के हिसाब से क्यों बोला गया? देखो भाई, जिस समय ये लोग एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, जिस समय ये लोग ये सारा रिसर्च कर रहे थे, पढ़ रहे थे, ये सारी बातें बता रहे थे, उस समय मास पर बहुत ज्यादा फोकस होता था, एटॉमिक नंबर या फिर एटम की संख्या वगैरह उतना ज्यादा फोकस में नहीं था, ठीक है। तो ये सारी चीजें बाद में आई है, ठीक। तो यहां पर मास की बात की गई है कि मास आपको क्या होगा, रेशियो में प्राप्त होगा, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे कहता है कि this led to law of constant proportion which is also known as law of definite proportion. इस लॉ को लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन भी कहते हैं। और ये लॉ क्या है? In a chemical substance the elements are always present in definite proportion by mass. अगर कोई भी केमिकल सब्सटेंस हम लोग लेते हैं तो उसमें एलिमेंट्स जो होंगे वो हमेशा डेफिनेट प्रोपोर्शन में प्रेजेंट होंगे मास के हिसाब से। जैसे यहां पर हमने H2O का उदाहरण देखा, CO2 का देखा, NO2 का देखा, और भी जो भी आप ले सकते हैं कंपाउंड उस किसी को भी ले लीजिए, और वहां पर हमेशा क्या होगा, डेफिनेट प्रोपोर्शन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। अब यहां पर जब ये लॉज आ गए तो ये लॉज जो थे ये भाई साइंटिफिकली प्रूवन थे, ये एक्सपेरिमेंट करके ये लॉ बनाए गए थे, तो सब लोग इन, सब लोगों ने इसको एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ भैया ये जो लॉ दिया गया है एकदम परफेक्ट लॉ है, एकदम सही लॉ है, और यहां पर अब क्या करना है, अब आगे बढ़ना है। लेकिन इन सब लॉ को देखने के बाद जो साइंटिस्ट थे उनके मन में कई सारे सवाल आने लगे, कई सारे उनको प्रॉब्लम लगने लगे। वो ये था कि भाई देखो यहां पर एलिमेंट जो ही हैं ये दोनों लॉ को फॉलो कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, ऐसा क्यों हो रहा है कि हमेशा कोई भी आपको रिएक्शन होगा तो उसमें मास का कंजर्वेशन होगा, मास चेंज नहीं होगा, मास जितना लिया है हमने उतना ही हमको आउटपुट मिलेगा, साथ में यहां पर कांस्टेंट प्रोपोर्शन में हमेशा कंपाउंड बनेंगे, ऐसा क्यों है?
तो इसका एक्सप्लेनेशन अब साइंटिस्ट लोग खोजने लगे। तो यहां पर यही कहता है कि the next problem faced by scientist was to give appropriate explanation of these laws. In laws का अप्रोप्रिएट एक्सप्लेनेशन देना बहुत ही जरूरी हो गया, या फिर इनके लिए एक प्रकार का क्वेश्चन का विषय था। अब यहां पर एक केमिस्ट आते हैं जिनका नाम है जॉन डाल्टन। ये आते हैं और ये मैटर के नेचर के ऊपर एक बेसिक थ्योरी देते हैं कि भाई देखो, ये जो LAW OF CHEMICAL COMBINATION है, ये जो दोनों लॉ हैं ये क्यों होते हैं, इनको एलिमेंट्स कंपाउंड्स को क्यों फॉलो करते हैं, मैटर क्यों फॉलो करते हैं, उसको लेकर यहां पर इन्होंने क्या किया, लॉ दिया, मतलब अपना थ्योरी दिया। ठीक है, अब यहां पर जो डाल्टन थे, जॉन डाल्टन, इन्होंने ये डिविजिबिलिटी के आइडिया को उठाया कि भाई जो मैटर है उसको फर्दर क्लासिफाई करते जाएं, तोड़ते जाएं, तो हमें एक ऐसा स्टेट मिलेगा, एक ऐसा पार्टिकल मिलेगा जो कि सबसे छोटा होगा, जिसको एटम कहते हैं। उसी चीज को आधार बनाकर, उसी चीज को एक तरीके से बेस बनाकर इन्होंने अपना थ्योरी दिया। ठीक है, अब यहां पर देखें तो यह थ्योरी क्या था, आइए जरा सा समझते हैं, देखते हैं। तो यहां पर अगर हम लोग देखते हैं तो यहां पर, आ, यहां पर यही कहता है कि इनका जो थ्योरी था वो कंजर्वेशन ऑफ मास और लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन दोनों को एक्सप्लेन कर सकता था, दोनों को बता सकता था। जॉन डाल्टन के बारे में बता रहा है तो यहां पर उनका थ्योरी देख लेते हैं, उसके बाद इनको डिस्कस करेंगे। अब यहां पर क्या कह रहा है कि according to DALTON'S ATOMIC THEORY, all matter whatever whether an element, compound or mixture is composed of small particles called atoms। ठीक है, यहां पर इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा कि भाई देखो दुनिया में आप एलिमेंट देखो, कंपाउंड देखो या फिर मिक्सचर देखो, वो स्मॉल पार्टिकल से बने हुए हैं जिनको कि हम लोग क्या कहते हैं, एटम कहते हैं। ये इनका थ्योरी कहता था। अब यहां पर देखिए, यहां पर अब आ जाता है एटम। तो भाई यहां देखो हमने अभी तक क्या पढ़ा है, हमने पढ़ा है कि दुनिया में जो भी चीजें हैं वो यहां पर एलिमेंट से मिलकर बनी हुई हैं, कुल मिलाकर 118 एलिमेंट्स होते हैं। अब ये एलिमेंट क्या होते हैं भाई, एलिमेंट और एटम में क्या डिफरेंस है, ये दोनों में कंफ्यूजन हो सकता है। तो भाई यहां पर अगर हम लोग देखें तो एलिमेंट क्या है, एक प्योर फॉर्म ऑफ मैटर है, और एटम क्या है, एटम स्मॉलेस्ट पार्टिकल है मैटर का। मतलब कि यहां पर अगर हम लोग देखें तो ये हम कह सकते हैं, सिंपली समझें तो, कि हमारे पास दुनिया में कुल मिलाकर 118 प्रकार के एटम होते हैं। क्यों भाई? क्योंकि यहां पर आपका एलिमेंट क्या है, एक प्योर फॉर्म ऑफ मैटर है, और इस एलिमेंट का एक खास एटम होगा जिसमें कि खास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होंगे, खास नंबर ऑफ प्रोटॉन होंगे, खास नंबर ऑफ न्यूट्रॉन होंगे। समझ गए? तो एलिमेंट क्या है, एक प्योर फॉर्म ऑफ मैटर, मतलब कि हमारे पास कुल मिलाकर 118 प्रकार के एलिमेंट हैं, लेकिन हर एलिमेंट का सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल क्या कहलाएगा, एटम कहलाएगा। समझ गए?
क्या हुआ, हमारे पास 118 प्रकार के एलिमेंट हैं जिनका कि स्पेसिफिक टाइप ऑफ एटम होता है। हाइड्रोजन के एटम में एक इलेक्ट्रॉन होता है, एक प्रोटॉन होता है। इसी प्रकार से अगर हम लोग देखें तो यहां पर एल्यूमिनियम है, यहां पर आपको 13 इलेक्ट्रॉन होते हैं, 13 प्रोटॉन होते हैं। तो इस प्रकार से हर एलिमेंट का अलग प्रॉपर्टी होता है और हर एलिमेंट का एक एटम होता है। स्मॉलेस्ट पार्टिकल क्या हो गया, एटम हो गया, ठीक है। तो यहां पर यही चीज है कि अगर यहां पर हम लोग देखें तो H2O अगर बन रहा है तो यहां पर दो एलिमेंट मिल रहे हैं, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिल रहा है। तो क्या एलिमेंट मतलब क्या मिल रहे हैं, मतलब एलिमेंट के स्मॉलेस्ट पार्टिकल हाइड्रोजन का एटम और ऑक्सीजन का एटम आपस में मिल रहे हैं। यही चीज है, एलिमेंट और एटम में क्या फर्क है। एलिमेंट आपका प्योर फॉर्म ऑफ मैटर है, प्योर टाइप ऑफ मैटर है, और एटम उस मैटर का प्योर जो मैटर है एलिमेंट उसका स्मॉलेस्ट पार्टिकल है। स्मॉलेस्ट पार्टिकल क्या हो गया, एटम हो गया। प्योर फॉर्म ऑफ मैटर क्या हो गया, हमारा एलिमेंट हो गया, ठीक है। तो यहां पर यही चीज कहता है कि देखिए भाई, दुनिया में कुछ भी अगर आप देखें, चाहे वो कंपाउंड है, एलिमेंट है या फिर कोई मिक्सचर है, वो किस चीज से बना हुआ है, वो एटम से बना हुआ है। तो भाई यहां पर इसी चीज को अगर हम कंटिन्यू करें, पिछले चैप्टर में जो हमने पढ़ा था उससे जोड़ें, तो पिछले चैप्टर में हमने पढ़ा था कि जो एलिमेंट होता है, एलिमेंट उसी से क्या बनता है, कंपाउंड बनता है, कंपाउंड बनता है। और यही एलिमेंट और कंपाउंड जब आपस में एग्जिस्ट करते हैं तो क्या बनाते हैं, मिक्सचर बनाते हैं। अब यहां पर कहता है कि भाई कुछ भी है, एलिमेंट है, कंपाउंड है, मिक्सचर है, वो किस चीज से बना हुआ है, एटम से बना हुआ है। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो एलिमेंट किस चीज से बना है, एटम से, क्योंकि एलिमेंट का सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल क्या होगा, एटम होगा, ठीक है। एटम, कई सारे एटम मिले तो एक एलिमेंट बना, मतलब एलिमेंट नहीं बना, ये कोई यूनिट नहीं है, ये आपको समझाने का एक तरीका है कि भाई प्योर फॉर्म में जब कोई एलिमेंट होगा, कोई भी सब्सटेंस होगा, तो उसको हम क्या कहेंगे, एलिमेंट कहेंगे, ठीक है। तो एटम से एलिमेंट बना, एलिमेंट कंपाउंड बना, कंपाउंड से मिक्सचर बना, और सब में पूरा हमारा दुनिया का सारा मैटर बना, ठीक है। तो बेसिक यूनिट क्या हो गया, हमारा एटम हो गया, ठीक है। एटम से ही दुनिया की सारी चीजें बनी हुई हैं, सारे पार्टिकल्स बने हुए हैं। जैसे कि आप कुछ भी उठाकर देख लें, जैसे कि मेरा शरीर आप देख लें, तो मेरे शरीर में कार्बन भी है, ऑक्सीजन भी है, हाइड्रोजन भी है, और भी बहुत सारे आपको डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट कंपाउंड्स भी हैं। तो सब चीजें अंत में क्या है, सबसे छोटा पार्टिकल क्या है, एटम है। Atom is the basic unit, समझ गए, एटम से ही पूरा सब चीज बना हुआ है, ठीक है। तो यहां पर आइए पहला लॉ समझते हैं। पहला लॉ क्या कहता है, कहता है कि all matter is made up of very tiny particles called atoms which participate in chemical reaction.
कहता कि दुनिया के सारे जो मैटर हैं वो किस चीज से बने हुए हैं? एटम से बने हुए हैं, और यही Atoms हैं जो कि केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। तो भाई एटम से बने हुए हैं दुनिया के सारी चीज, ये तो हमने शॉर्ट में समझ लिया। अब ये केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं, इसका मतलब क्या हुआ? मतलब कि कहीं पर भी कोई भी केमिकल रिएक्शन हो रहा है तो वहां पर पार्टिसिपेट कौन कर रहा है? एटम कर रहे हैं। अब यहां पर देखिए, ये CuSO4 क्या है? एक कंपाउंड है। Na2CO3 क्या है? एक कंपाउंड है। तो जब इनका हमने रिएक्शन करवाया तो यहां पर रिएक्शन में कौन पार्टिसिपेट किया? एटम पार्टिसिपेट किए। जैसे यहां पर अगला अगर हम लोग देखें तो Cu का हमारे पास एटम है, यहां पर सल्फर का एटम है, ऑक्सीजन का एटम है, यहां पर नाइट्रोजन का, सॉरी सोडियम का, Na sodium हो गया, सोडियम का एटम है, कार्बन का है, ऑक्सीजन का है। इनको, इन दोनों कंपाउंड को जब हमने रिएक्ट करवाया तो जो यहां पर एटम प्रेजेंट है, Cu present है, S present है, O present है, तो इन्होंने क्या किया? सिर्फ और सिर्फ अपने जगह को चेंज कर लिया, अपने बॉन्ड को तोड़ा और बॉन्ड को बना लिया। तो अंत में यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर जो ये रिएक्शन हो रहा है इसमें कौन पार्टिसिपेट कर रहा है? Atoms कर रहे हैं। एटम बॉन्ड बनाते हैं, बॉन्ड तोड़ते हैं और आपस में जुड़ते हैं, अलग हो जाते हैं। तो ये सारा काम कौन कर रहा है? एटम कर रहे हैं। तो यहां पर यही कहता है कि जो हमारे पास दुनिया है, दुनिया में कुछ भी आप देख लीजिए, सारे मैटर जो हैं वो एटम से बने हुए हैं और यही एटम क्या करते हैं? केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। अब यहां पर आगे दूसरा पॉइंट क्या कहता है? कहता है कि atoms are indivisible particles. जो एटम होते हैं वो इनडिविजिबल पार्टिकल्स होते हैं और इनको ना तो क्रिएट किया जा सकता है और ना ही डिस्ट्रॉय किया जा सकता है केमिकल रिएक्शन में। मतलब कि जो एटम है उसको फर्दर हम लोग तोड़ नहीं सकते हैं। एटम सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल है, वो हमारे यूनिवर्स का सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल है, ऐसा इन्होंने कहा था, ठीक है। और इनका कहना था कि जब भी कहीं पर केमिकल रिएक्शन होगा, जैसे C प्लस ओ टू क्या बन गया, CO2, तो यहां पर इनका कहना था कि जब भी रिएक्शन होगा तो एटम को ना तो हम लोग क्रिएट कर सकते हैं, ना ही उसको तोड़ सकते हैं, खत्म कर सकते हैं। तो यहां पर यह कोई भी रिएक्शन होता है तो वहां पर यह चीज हम लोग फॉलो करते हैं। क्यों भाई? क्योंकि C कार्बन का एटम, ऑक्सीजन का एटम दोनों अलग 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 थे, इनका हमने रिएक्शन करवाया तो इन दोनों एटम ने क्या किया? कुछ नहीं किया, सिर्फ अपना बॉन्ड बना लिया और CO2 compound का फॉर्मेशन कर दिया। यहां से ऐसा थोड़ी है कि दो ऑक्सीजन का एटम थे तो एक ऑक्सीजन का एटम बना, नहीं, ऐसा नहीं होता है। ये सिर्फ अलग हो सकते हैं या जुड़ सकते हैं, कंपाउंड में बॉन्ड बना सकते हैं या फिर बॉन्ड को तोड़ सकते हैं, सिर्फ यही हो सकता है।
ये यहां से गायब नहीं हो जाएंगे। ऐसा नहीं है कि हमने कार्बन और ऑक्सीजन को जोड़ा तो यहां पर हमारे साथ नाइट्रोजन भी आ गया या फिर सल्फर भी आ गया, ऐसा कुछ नहीं होता है। कार्बन लिया था, ऑक्सीजन लिया था, जितना लिया था उतना ही हमारे पास है। कोई नया न तो एटम आया और न ही इन दोनों एटम में से कोई गायब हुआ, जो था वही रहेगा और उसका सिर्फ फॉर्म चेंज हो जाएगा, कंपाउंड बन जाएगा या फिर कंपाउंड टूट जाएगा, और कुछ स्पेशल यहां पर नहीं हो सकता है। समझ गए? आगे कहता है कि atoms of given elements are identical in mass and chemical properties. कहता है कि अगर किसी भी एलिमेंट का एटम हम लोग लेते हैं, जैसे कि यहां पर अगर हम लोग लिथियम का लें एटम या फिर सोडियम का लें या फिर मैग्नीशियम का लें, तो कोई भी एटम हम ले रहे हैं वो कहीं से भी लें, चाहे वो चाइना से आ जाए, अमेरिका से आ जाए, इंडिया से आ जाए, मार्स पर से आ जाए, कहीं पर से भी आ जाए ना, तो अगर हम सेम चीज का एटम ले रहे हैं, जैसे अगर कार्बन का एटम ले रहे हैं तो कार्बन का एटम इंडिया में, चाइना में, अमेरिका में, मार्स पर, पृथ्वी पर, कहीं पर भी उनका क्या होगा, मास सेम होगा और साथ में केमिकल प्रॉपर्टीज भी इनके सेम होंगे, केमिकल प्रॉपर्टीज में फर्क नहीं रहेगा। इसके बाद यहां पर चौथा लॉ क्या कहता है, कहता कि atoms of different elements have different masses and chemical properties. अलग अलग एलिमेंट के एटम के अलग अलग मासेस होते हैं और अलग अलग केमिकल प्रॉपर्टीज होते हैं। अब यहां पर यही अगर हम लोग पीरियोडिक टेबल देखें तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर हाइड्रोजन का मास कितना है, वन यूनिट। वन यूनिट क्या होता है, यूनिट हम आगे बात करेंगे, ठीक है, वन यूनिट है। यहीं पर अगर हम लोग बेरिलियम का देखें तो फोर यूनिट है। यहां पर अगर हम लोग कैल्शियम का देखें ट्वेंटी यूनिट मास है। इसके साथ ही आयरन का देखें ट्वेंटी सिक्स यूनिट मास है, एल्युमिनियम का थर्टीन यूनिट मास है। तो सभी एलिमेंट का मास क्या है, अलग अलग है और साथ में सबका केमिकल प्रॉपर्टी भी अलग-अलग होता है। जैसे आयरन जो है उसका केमिकल प्रॉपर्टी अलग होगा, एल्युमिनियम का केमिकल प्रॉपर्टी अलग होगा, सबके केमिकल प्रॉपर्टी अलग-अलग होते हैं और सभी का मास भी अलग-अलग होता है। तो यह चीज तो यहां पर आप पीरियोडिक टेबल में देख सकते हैं। आगे कहता है कि atoms combine in the ratio of small whole, small whole numbers to form compounds. अब यहां पर जो Atoms होते हैं वो जब भी कंबाइन होते हैं तो होल नंबर्स में कंबाइन होते हैं, वो कभी भी डेसिमल्स में कंबाइन नहीं होते हैं। मतलब, मतलब कि यहां पर अगर हम लोग रिएक्शन करवा रहे हैं, जैसे C plus O two C O two करवा रहे हैं, तो यहां पर ऑक्सीजन का एटम या तो एक हो सकता है, या दो हो सकता, या तीन होगा, या तो चार होगा, या तो पांच होगा। ऐसा नहीं होगा कि डेढ़ एटम कभी भी रिएक्ट नहीं करता है, कभी भी अढ़ाई एटम रिएक्ट नहीं करता है, ऐसा नहीं होता है। केमिकल रिएक्शन जब भी होगा उसमें होल नंबर्स में क्या रहेंगे, एलिमेंट रहेंगे, मतलब एटम रहेंगे। वन होगा, टू होगा, थ्री होगा, फोर होगा, फाइव होगा, सिक्स होगा, होल नंबर में ही रहेगा, डेसिमल्स में हमको कभी भी वैल्यू नहीं मिलेगा। समझ गए, ये चीज ध्यान रखिएगा।
ठीक है, आगे देखें तो आगे क्या कहता है, आगे कहता है कि the relative number and kinds of atom are constant in given compound. यानी कोई भी कंपाउंड है उसमें जो एटम है वो कितनी संख्या में है और कौन सा एटम है, ये हमेशा कांस्टेंट रहता है। जैसे कि CO2 अगर हम लोग लेते हैं तो CO2 में एक कार्बन होगा, दो ऑक्सीजन होगा, ये दुनिया में हर जगह सेम होगा। कहीं पर भी ऐसा नहीं हो सकता है कि CO2 जो हो गया वो C2O2 हो जाएगा, ऐसा कभी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा भाई? क्योंकि C2O2 जो है इसका प्रॉपर्टी CO2 से अलग होगा, ये दूसरा कंपाउंड है, इन दोनों के प्रॉपर्टीज अलग हो जाएंगे, दोनों के मास अलग हो जाएंगे, सब चीज अलग हो जाएगा। इसीलिए जब भी हमें CO2 दिखता है तो CO2 कहीं से भी आ जाए यूनिवर्स में, अगर हमें सेम प्रॉपर्टी चाहिए, सेम मास चाहिए, तो हमेशा CO2 इसी फॉर्म में होगा। यही चीज कहता है कि भाई देखो यहां पर कोई भी कंपाउंड आप देख रहे हैं उसमें नंबर और काइंड ऑफ एटम हमेशा क्या होगा, कांस्टेंट होगा, उसको आप बदल नहीं सकते हैं, उसको आप चेंज नहीं कर सकते हैं। समझ गए? अब यहां पर आगे क्या कहता है, you will study in the next chapter that all atoms are made up of still small particles. अब देखिए यहां पर देखिए, जब डाल्टन साहब ये थ्योरी दे रहे थे उस समय atoms के बारे में बहुत सारी बातें पता नहीं थी, तो उन्होंने कुछ ऐसी बात कह दी जो कि आगे चल के गलत साबित हो गया। जैसे उन्होंने कह दिया कि atoms are indivisible particles, atom को हम लोग डिवाइड नहीं कर सकते। लेकिन आज हमें पता है कि एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन भी होता है, प्रोटॉन भी होता है, न्यूट्रॉन भी होता है, और भी कुछ कुछ चीजें होती हैं। तो वो चीजें हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। अब यहां पर इन्होंने क्या कहा था ये आपको पता चल गया। तो यहां पर आगे बढ़े तो आगे यहां पर आपको क्वेश्चंस हैं। यहां पर क्वेश्चन किस चीज के बारे में है, LAW OF CHEMICAL COMBINATION से जुड़े हुए क्वेश्चन है कि भाई कोई रिएक्शन हो रहा है, उसमें इतना हमने रिएक्टेंट डाला, इतना हमने आ, हमें प्रोडक्ट मिला, इसको कंपेयर करना है, तो क्वेश्चंस को आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, ज्यादा कोई टफ क्वेश्चन नहीं है। इसके बाद यहां पर आगे क्या कहता है, hydrogen and oxygen combine in the ratio of one is to eight by mass to form water, what mass of oxygen gas would be required to react complete with 3 gram of hydrogen. तो भाई वन इज टू एट है तो वन इज टू एट की जगह 3 डाल दो तो 24 हो जाएगा आसानी से, बहुत इजी क्वेश्चन है। आगे यहां पर दो क्वेश्चन है, इनको भी आप आसानी से देख सकते हैं। अब इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे हमारे सामने टॉपिक क्या है, topic number 3.2, what is an atom. भाई एटम क्या होता है इस चीज के ऊपर अब यहां पर हम लोग फोकस करने वाले हैं। तो एटम क्या होता है इस चीज को समझाने के लिए यहां पर आपको एक उदाहरण दिया गया है, एक एग्जाम्पल दिया गया है। उदाहरण किस चीज का है, यहां पर आपको वॉल्स का या फिर बिल्डिंग का उदाहरण दिया गया है। यहां पर कहता है कि have you ever observed a mason building walls, from these walls a room and then a collection of rooms to form a building. What is the building block of a huge building?
अब यहां पर कहता है कि कभी आपने किसी राजमिस्त्री को, मजदूरों को देखा है कि वो क्या कर रहे हैं, दीवार तैयार कर रहे हैं। जो आपका घर बना हुआ है या फिर आपके आसपास के घर में जो बिल्डिंग बन रहे हैं, जो घर तैयार हो रहे हैं, <coughs> वहां पर क्या होता है, वहां पर सबसे पहले तो दीवार तैयार किया जाता है। अब ये दीवार किस चीज का होता है? ये दीवार अगर आप तस्वीरों में देख रहे हैं तो दीवार में कई सारी ईंटें लगी हुई होती हैं, बहुत सारे ईंटें मिलकर एक दीवार बनता है। इसी प्रकार के कई दीवार मिला दिए जाएं तो कई दीवार मिलकर एक कमरा बनाते हैं। चार दीवार, पांच दीवार, छह दीवार मिलकर कमरा बनाते हैं, चारों तरफ से, एक ऊपर से, एक नीचे से, ऐसे कमरा तैयार होता है और कई सारे कमरे मिलकर एक पूरा बिल्डिंग बनाते हैं। तो यहां पर इस घर का, इस बिल्डिंग का बिल्डिंग ब्लॉक क्या है, सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट क्या है जो कि यहां पर यूज हुआ है, वो है एक ईंट, यानी कि एक ब्रिक। जिस प्रकार से एक बिल्डिंग में एक ब्रिक होता है जो कि उस बिल्डिंग का बिल्डिंग ब्लॉक होता है, उसी प्रकार से दुनिया में जितनी भी चीजें हैं, कोई भी मैटर है, इन सभी मैटर का जो बिल्डिंग ब्लॉक होता है वो क्या होता है, एटम। यानी कि जो मेरा शरीर आप इतना बड़ा सामने देख रहे हैं, इस इतने बड़े शरीर में जो भी चीजें हैं, जो भी हमारा कंपाउंड है हमारे शरीर में, जो भी मिक्सचर्स हैं, जो भी एलिमेंट हैं, वो पूरा शरीर किस चीज से बना हुआ है, एटम से बना हुआ है। एटम ही आपस में जुड़ते हैं, मिलते हैं और क्या बनाते हैं, पूरे दुनिया के मैटर बनाते हैं। चाहे ये पेन यहां पर मैं हाथ में दिखा दूं, ये स्क्रीन दिखा दूं, ये कमरा दिखा दूं, ये कैमरा है, या फिर यहां टेबल चेयर कुछ भी है ना, सभी चीजें एटम से बनी हुई हैं। यानी कि what about the building block of an ant hill, मतलब यहां पर एक और उदाहरण दिया गया है कि जो चींटी का घर होता है, एंट हिल होता है, वहां पर क्या होता है, सैंड होता है बिल्डिंग ब्लॉक। उसी प्रकार से the building blocks of all matter are atoms. दुनिया के सभी मैटर का बिल्डिंग ब्लॉक क्या होता है, एटम होता है। समझ गए? अब यहां पर बात की जा रही है कि हाउ बिग आर atoms, यानी जो एटम हम लोग बात कर रहे हैं, हमने कहा कि एटम जो है वो बिल्डिंग ब्लॉक है सभी मैटर का, तो ये एटम कितना बड़ा होता है? तो एटम का साइज यहां पर बताया गया है कि atoms are very small, atom बहुत स्मॉल होते हैं और ये इतने स्मॉल होते हैं कि आप उसके बारे में सोच भी नहीं सकते हैं, इमेजिन भी नहीं कर सकते हैं। जैसे मैं आपको बोलूं कि आपके बाल का लाखवां हिस्सा एक एटम का साइज होगा, तो आप इमेजिन ही नहीं कर सकते कि यार बाल को एक लाख हिस्सा करेंगे तो कितना छोटा होता है। ये आपके इमेजिनेशन से भी बाहर है, समझ गए? कहता है कि they are smaller than anything that we can imagine और कंपेयर विथ, मतलब दुनिया में कोई भी चीज ऐसा हम जानते ही नहीं है जिससे कि हम एटम के साइज को कंपेयर कर सकें। कहता कि more than millions of atom when stacked would make a layer barely as thick as this sheet of paper. यानी कि जो ये पेपर है, यानी जी जो किताब का आपका पेपर है, जिस पर कि ये आपका चैप्टर लिखा गया है, इस चैप्टर की जो मोटाई है ना, इस मोटाई को बनाने के लिए दसियों लाख Atoms का लेयर बनाना होगा। एक के ऊपर एक, दूसरा, तीसरा, ऐसे कर करके रखेंगे ना, तब जाकर यहां पर इतना पतला सा एक लेयर बनेगा दसियों लाख एटम लगाकर, ठीक है। इतना जो टाइनी साइज होता है एटम का, ठीक है। अब यहां पर कहा जा रहा है कि atomic radius is measured in nanometers, यानी एटम को, अगर एटम का साइज हमें नापना है तो उसके रेडियस को हम नापते हैं किस चीज में, हम लोग नापते हैं नैनोमीटर में, ठीक है। एक नैनो, एक मीटर बराबर क्या होता है, ten to the power nine nanometre, मतलब, मतलब कि दस के साथ नौ जीरो लगा दो तो भाई तुमको क्या होगा, एक मीटर होगा, इतना छोटा होता है भाई। ये हम लोग ten to the power nine बात कर रहे हैं, ये रियलिटी में बहुत ही स्मॉल होता है, तुम्हारे इमेजिनेशन से बाहर है, ठीक है। अब यहां पर एक प्रकार से तुमको कंपेयर करके दिखाया गया है कि यह कितना छोटा होता है। जैसे यहां पर एप्पल की बात की गई है, एप्पल का साइज क्या होता है, ten to the power minus one metre, मतलब कि एक मीटर का दसवां हिस्सा, करीब दस सेंटीमीटर, छह सेंटीमीटर, इतना बड़ा साइज होता है, ठीक है। अब इसी के प्रकार साथ में बात करें तो एंट का साइज कितना होता है, ten to the power minus three, यानी कि one by one thousand metre, ठीक है, ये सिक्सटी लग रहा है, थाउजेंड। इसी प्रकार से सैंड का ग्रेन कितना साइज होता है, ten to the power minus four, आपने बालू का एक कण देखा होगा, उसका साइज बताया जा रहा है। फिर इसके बाद हीमोग्लोबिन का molecule ten to the power minus eight, molecule of water ten to the power minus nine, और atom of hydrogen ten to the power minus ten metre size में, मतलब एक नैनोमीटर से भी छोटा, एक नैनोमीटर का दसवां हिस्सा यहां पर बात हो रहा है एटम ऑफ हाइड्रोजन का रेडियस, ठीक है। अब सोचिए ये आपको नंबर यहां पर पढ़ने को मिल रहा है, लेकिन इनको इमेजिन करना बहुत ही एक प्रकार से इंपॉसिबल है, क्योंकि आप इमेजिन क्या कर सकते हैं, जो आपने देखा है, जो आप एक तरीके से कंपेयर करने के लिए आपके पास कुछ हो। यहां पर एटम के साइज को कंपेयर करने के लिए हमारे पास कुछ नहीं है, हम किस चीज से कंपेयर करें, नहीं कर पाएंगे, समझ गए। तो इसलिए यहां पर इसको इमेजिन करना थोड़ा मुश्किल है, इसलिए नंबर्स को ही ध्यान रख लें, याद कर लें तो ही हमारे लिए फायदेमंद है, ठीक है। अब यहां पर देखिए आपको सिलिकॉन के सरफेस का आपको तस्वीर है, ये इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप वगैरह से लिया जाता है, जिसमें कि आपको बहुत सारे Atoms दिख रहे हैं, डॉट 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 पूरा क्या है एटम यहां पर आप देख सकते हैं, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे क्या है, आगे कहता है कि we might think that if atoms are so insignificant insignificant in size, why should we care about them. हमारे मन में यह ख्याल आ सकता है कि भाई देखो जो एटम है वो तो एक बहुत छोटा साइज का है, वो इनसिग्निफिकेंट है, तो फिर हम इसके बारे में क्यों सोच रहे हैं, यहां पर क्यों डिस्कशन कर रहे हैं, क्यों बात कर रहे हैं, हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये जो एटम है इसी से हमारा पूरा वर्ल्ड, पूरा यूनिवर्स बना हुआ है। हमारा शरीर, हमारा कमरा, हमारा घर, हमारा दुनिया, सब चीज इन्हीं एटम से बना हुआ है। इसीलिए हमको इनके बारे में पढ़ना जानना बहुत ही जरूरी है।
कहता कि we may not be able to see them but they are there and constantly affecting whatever we do. अगर हम एटम के बारे में जान लेंगे तो हमारे लिए बेहतर होगा। कैसे? क्योंकि हमारे आसपास एटम हैं, सारी जगह एटम है भाई, सब चीज एटम है। मेरी आंख में क्या है? एटम है। कैमरे में क्या है? एटम है। सब चीज जगह एटम है। और ये Atoms जो हैं यही हमारे लाइफ को हमेशा प्रभावित कर रहे हैं। कैसे? कहीं कोई केमिकल रिएक्शन हो रहा है वो Atoms की वजह से हो रहा है। साथ में जो फिजिकल चेंजेस भी देख रहे हैं वहां पर भी Atoms इन्वॉल्व हैं, अलग तरीके से इन्वॉल्व हैं। लेकिन भैया एटम ही हैं जो कि सारे हमारे आसपास के चेंजेस को करवाते हैं, समझ गए? तो इसलिए एटम जो है हमारे लाइफ को पूरी तरीके से प्रभावित करते हैं और हमारे लिए एटम को जानना समझना बहुत ही जरूरी हो जाता है। कहता है कि दो through modern techniques we can now produce magnified images of surfaces of elements showing atom. यानी एलिमेंट के सरफेसेस का तस्वीर हम ले सकते हैं जिसमें कि Atoms हमें दिखे। तो ये तस्वीर आपको एटम के सरफेस को दिखा रहा है, एलिमेंट के सरफेस को, जिसमें कि बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, वो यहां पर आप तस्वीर देख सकते हैं। अब यहां पर देखें तो यहां पर अब Atoms के सिंबल वगैरह की बात हो रही है। एटम कितने साइज के होते हैं, क्या होते हैं, ये तो शॉर्ट में हमने समझ लिया, बेसिक समझ लिया। अब यहां पर देखिए क्या हुआ कि जब एटम के बारे में स्टडी किया जाने लगा तो उनको स्टडी करने के लिए उनको सिंबल देने की बात शुरू हुई कि भाई जो हाइड्रोजन है उसको कैसे डिनोट किया जाए, ऑक्सीजन को कैसे डिनोट किया जाए, सल्फर को कैसे डिनोट किया जाए, ताकि हम उसका स्टडी आसानी से कर सकें, पढ़ाई आसानी से कर सकें, ठीक है। तो टॉपिक है 3.2.1, what are the modern day symbols of atoms of different elements, ठीक है। अलग-अलग एलिमेंट्स के एटम को हम लोग कैसे सिंबलाइज करते हैं, ठीक है। तो कहता है कि Dalton was the first scientist to use the symbol for element in very specific sense. जो डाल्टन थे, जॉन डाल्टन, जिनके बारे में हमने ऊपर देखा और जिनका हमने पोस्टुलेट देखा, तो उन्होंने सबसे पहले Atoms के लिए यानी एलिमेंट्स के लिए सिंबल्स का इस्तेमाल किया और उनका जो सिंबल था वो बहुत ही स्पेसिफिक था, मतलब बहुत एकदम पिन पॉइंट करके वो सिंबल का इस्तेमाल करते थे। कैसे? कहते हैं कि when we used, when he used a symbol for an element, he also meant a definite quantity of that element. यानी कि जब डाल्टन कोई सिंबल इस्तेमाल करते थे, जैसे कि यहां पर कई सारे सिंबल बताए गए हैं, तो यहां पर वो सिंबल जब बताते थे, जैसे ये हाइड्रोजन का सिंबल उन्होंने यूज किया था, तो ये सिंबल का क्या मतलब है कि यहां पर हमारे पास हाइड्रोजन का एक एटम है। मतलब क्या? मतलब कि वो हाइड्रोजन के एटम की बात कर रहे हैं सिंबल के साथ, और साथ में ये भी बोल रहे हैं कि एक ही एटम है, दो एटम नहीं है, एक एटम है। ये यहां पर वो कह रहे थे कि भाई ये सिंबल हाइड्रोजन है, लेकिन साथ में हाइड्रोजन का सिर्फ एक एटम है।
ये सिंबल लीड के लिए है, लेकिन लीड का एक एटम है। ये सिंबल सिल, सिल्वर के लिए है, लेकिन सिल्वर का एक एटम है। यहां पर मरकरी को डिनोट किया गया है, लेकिन मरकरी का एक एटम की बात की जा रही है। ये वो यहां पर डिनोट कर रहे थे अपने सिंबल्स के साथ। तो ये कुछ सिंबल हैं जो कि डाल्टन के द्वारा प्रपोज किए गए थे, उस समय उनके द्वारा बताए गए थे, ठीक है। यहां पर वही चीज कहता है कि when, uh, when he used a symbol for an element, he also meant a definite quantity of that element, that is one atom of that element. यानी ये जो सारे सिंबल हैं, ये जैसे ऑक्सीजन का सिंबल है, मतलब क्या, ये सिंबल क्या कहता है, ऑक्सीजन का एक एटम, ऑक्सीजन का एक एटम, समझ गए। इसके बाद आगे जाकर कुछ नए साइंटिस्ट आए, जैसे कि यहां पर बर्जीलियस थे। उन्होंने कहा कि देखो भैया ये जो सिस्टम है ना, ये हमारा सही नहीं है, ये इससे थोड़ा सा हमें सुधार करना चाहिए। तो इन्होंने क्या कहा, कहा कि देखो हम लोग क्या करते हैं, जो भी एलिमेंट है हमारे पास उसका जो सिंबल बनाना है उसके नाम के दो लेटर से हम लोग बना लेते हैं, ठीक है। दो लेटर से बनाएंगे तो यहां पर क्या होगा, एक या फिर दो लेटर से बनाएंगे तो हम लोग का जितने भी हमारे एलिमेंट आते जाएंगे हम उनका सिंबल बनाते जाएंगे और हमको ज्यादा तकलीफ नहीं होगी। अब इसी के बाद आप क्या देखते हैं कि जो आपके पास यहां पर पीरियोडिक टेबल है, इस पीरियोडिक टेबल में आपको सारे एलिमेंट्स का जो सिंबल यूज किया गया है वो एक या फिर दो लेटर से यूज किया गया है। जैसे कार्बन का हम लोग सी लेते हैं, नाइट्रोजन का एन हो गया, ऑक्सीजन का ओ हो गया, फ्लोरीन का एफ हो गया, क्लोरीन का सी एल हो गया, सल्फर का एस हो गया, यहां पर आर्सेनिक का ए एस हो गया। तो यहां पर क्या है, नेमिंग स्कीम यहां पर चेंज कर दिया गया। डाल्टन का जो नेमिंग स्कीम था, सिंबल था, उसको एक प्रकार से छोड़ दिया गया क्योंकि वो एक प्रकार से मुश्किल था। अब सोचिए यहां पर हाइड्रोजन का एच होता है, ये याद करना, पढ़ना, समझना आसान है, लेकिन जो डाल्टन के द्वारा सिंबल दिए गए थे उसको याद रखना ही बहुत मुश्किल है। 118 एलिमेंट के अगर उस प्रकार से डिजाइन वाले सिंबल हम याद करने चलें तो वो हमारे लिए बहुत ही मुश्किल हो जाता है, इसलिए ये आइडिया को अपना लिया गया। अब यहां पर नेमिंग के लिए क्या आधार रखे गए, क्या मतलब तरीका अपनाया गया नेमिंग का, ये जरा सा हम लोग समझते हैं। तो यहां पर क्या किया गया, in the beginning the names of element, मतलब कि यहां पर शुरू में समझा रहा है कि देखो भैया जो एलिमेंट आया, जो भी नाम हम लोग एलिमेंट का जानते हैं उसका नाम कहां से आया। तो कहता है कि in the beginning the names of element were derived from the name of places where they were found for the first time. शुरुआत में जो एलिमेंट्स थे उनके नाम कहां से आते थे, जिन जगह से उसको पाया जाता था उसी जगह के आधार पर उस एलिमेंट का नाम रख दिया जाता था। जैसे कि कॉपर जो है सबसे पहले साइप्रस में पाया गया था, साइप्रस एक कंट्री है वहां पे पाया गया था, वो एक प्रकार का आइलैंड भी है, ठीक है। तो यहां पर इस साइप्रस से कॉपर का नाम आ गया, ठीक है। इसके बाद कुछ जो नाम रखे गए वो कलर्स की वजह से रखे गए, जैसे जो गोल्ड है, गोल्ड सो, सोना है, सोना का कलर कैसा होता है? गोल्ड कलर का होता है। गोल्ड क्या है? इंग्लिश में कलर है, मतलब जो सोना का रंग है उसको गोल्ड कलर कहा जाता है, ठीक है, इंग्लिश में। अब उसी कलर से यहां पर क्या आ गया? यहां पर सोना का अंग्रेजी नाम आ गया गोल्ड। वैसे गोल्ड मतलब येलो होता है, ठीक है। अब यहां पर यह सिस्टम तो पुराना हो गया कि भाई आज के 300, 400, 500 साल पहले जो एलिमेंट मिल गए थे उनका नाम इस प्रकार से रखा गया था। लेकिन पिछले 100 साल या फिर पिछले कुछ सालों से जो एलिमेंट्स मिल रहे हैं, जिनका नाम रखा जा रहा है, वो ऐसे ही हम लोग हवा हवाई नाम नहीं रखते हैं, बल्कि हमारी दुनिया में एक संस्था है, एक पूरा ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम क्या है? आईयूपैक, यानी international union of pure and applied chemistry. ये ऑर्गेनाइजेशन है, ये काम करती है कि कौन सा एलिमेंट का क्या नाम रखा जाएगा। यानी जो भी नया एलिमेंट अब खोजा जाएगा या फिर हाल फिलहाल में पिछले कुछ सालों में खोजा गया है, उसका नाम कौन रखता है? आईयूपैक रखता है, ठीक है। अब यहां पर देखें तो ये आईयूपैक सिर्फ एलिमेंट का नाम नहीं रखता है, बल्कि एलिमेंट के सिंबल्स को भी एक प्रकार से बताता है, और साथ में जो यूनिट वगैरह होते हैं कैलकुलेशन में, केमिस्ट्री में कैलकुलेशन में, वो यूनिट भी यही डिनोट करता है। तो बहुत इसका इंपॉर्टेंट काम है पूरे केमिस्ट्री के विभाग में और पूरे वर्ल्ड के लिए। तो ये सारी चीजें केमिस्ट्री से रिलेटेड संभालता है, ठीक है। अब यहां पर बहुत सारे जो सिंबल हैं जो कि हम लोगों ने you, use किया है, जैसे जो हम लोगों ने पीरियोडिक टेबल देखा उसमें जो अलग-अलग एलिमेंट है उनके जो भी सिंबल हैं वो जनरली फर्स्ट लेटर या फिर दो फर्स्ट दो लेटर यूज किए जाते हैं। मतलब कि इंग्लिश में, इंग्लिश लैंग्वेज में जो भी नाम है एटम का, एलिमेंट का, उसका फर्स्ट लेटर या तो यूज कर लो या फिर उसके नाम में से दो लेटर यूज कर लो। जैसे अगर हम लोग उदाहरण देखें, अगर हम लोग उदाहरण में बात करें यहां पर, तो उदाहरण में हमारे सामने क्या है? उदाहरण में जैसे हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन का H use किया गया। हाइड्रोजन का H use किया गया मतलब क्या? H हमारा फर्स्ट लेटर है हाइड्रोजन का। इसी प्रकार से हम लोग देखें लिथियम है, तो लिथियम में क्या यूज किया गया है? L और I, तो फर्स्ट दो लेटर को यहां पर यूज कर लिया गया। इसी प्रकार से अगर हम लोग देखें तो बेरिलियम है, बेरिलियम में BE use किया गया है, तो यहां पर फर्स्ट दो लेटर यूज किया गया। यहां पर एल्यूमिनियम है, यहां पर जैसे एल्यूमिनियम है तो AL इसका फर्स्ट दो लेटर यूज किया गया। बोरोन का बी फर्स्ट लेटर, कार्बन का सी फर्स्ट लेटर, नाइट्रोजन का एन फर्स्ट लेटर, ऑक्सीजन का ओ फर्स्ट लेटर, फ्लोरीन का एफ फर्स्ट लेटर, हीलियम का H E first letter, neon का एन ई फर्स्ट लेटर। तो ये सारे जो नाम रखे गए हैं किस प्रकार से, किस आधार पर कि भैया जो भी नाम है उसका पहला लेटर या तो ले लो या फिर पहला का दो लेटर ले लो, ये रूल यहां पर अपनाया गया, ठीक है।
लेकिन इस तरीके से सारे नाम नहीं रखे गए हैं, सारे जगहों पर सारे एलिमेंट का नाम अलग-अलग तरीके से रखा गया है। ये पहला तरीका हो गया जिस आधार पर आपको सिंबल रखे गए हैं, सॉरी मैंने नाम बोल दिया, सिंबल रखे गए हैं सारे एलिमेंट के, मतलब बहुत सारे एलिमेंट के। अब इसके बाद अगर हम लोग आगे देखें तो आगे यहां पर क्या कहता है, आगे कहता है कि यहां पर जब भी हम दो लेटर का नाम यूज करते हैं, जैसे कि अगर हम लोग देखें तो एल्यूमिनियम का हम लोग क्या नाम यूज करते हैं, ए और एल यूज करते हैं। तो एल्यूमिनियम जब भी लिखते हैं हम लोग तो वहां पर इसके सिंबल में जो पहला लेटर होता है ये क्या होता है, ये कैपिटल होता है, ठीक है, कैपिटल होता है। लेकिन जो सेकंड लेटर होता है ये क्या होता है, स्मॉल होता है, ये कभी भी कैपिटल में नहीं लिखा जाता। यानी कि हम लोग ए एल नहीं लिखते हैं बल्कि ए और एल लिखते हैं। इस प्रकार से हम लोग सिंबल लिखते हैं जब भी हम लोग दो लेटर का यूज करेंगे किसी भी सिंबल में, समझ गए, किसी भी सिंबल में दो लेटर का यूज करेंगे तो फर्स्ट कैपिटल होगा, सेकंड स्मॉल होगा, ठीक है। आगे क्या कहता है, आगे कहता है यहां पर कि the first letter of symbol is always written as capital letter upper case and the second letter as small letter lower case. ये तो आपको मैंने बता ही दिया। अब यहां पर एग्जांपल के लिए hydrogen H, aluminium Al and not Al, ये तो आप जान चुके हैं, मैंने आपको बता दिया, सिखा दिया, पढ़ा दिया, ठीक है। अब आगे बढ़े तो आगे क्या कहता है, अब दूसरा कंडीशन हम लोग समझते हैं कि मतलब एक तो नाम तरीका, ना सिंबल रखने का तरीका हमने समझ लिया कि या तो फर्स्ट लेटर या तो शुरू के दो लेटर्स हो गए, ठीक है। इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो कहता है कि symbols of some elements are formed from the first letter of the name and a letter appearing later in the name. यानी कि जो दूसरा तरीका है इसमें हम लोग क्या करते हैं, जो सिंबल बनाते हैं उसमें नाम का पहला लेटर ले लो और नाम के बीच में से कोई भी दूसरा लेटर ले लो। जैसे यहां पर आपको जिंक का दिखाया गया है, जिंक का स्पेलिंग क्या होता है, Z I N C. तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर जिंक में जेड आई हम लोग नहीं लेते हैं सिंबल, बल्कि जेड और एन लेते हैं। तो यहां पर यह रूल फॉलो किया गया। इसी प्रकार से अगर हम लोग देखें तो यहां पर जो क्लोरीन होता है, क्लोरीन के स्पेलिंग को देखें तो C H L O R I N E, लेकिन यहां पर सी एल हम लोग लेते हैं। तो यह दूसरा तरीका है जिसमें कि जो एलिमेंट्स का सिंबल यूज होता है वहां पर पहला लेटर लेना है सी और नाम के बीच में से कोई भी एक लेटर ले लिया गया, समझ गए। जैसे मैग्नीशियम का एमजी होता है और भी बहुत सारे नाम होते हैं, ठीक है। ये तो एक तरीका हो गया। अब तीसरा तरीका, अगला तरीका है सिंबल बनाने का, वो ये है कि देखो भाई यहां पर जो नाम है, एलिमेंट का नाम, या तो लैटिन में नाम या जर्मनी में नाम या फिर ग्रीक में नाम, उसका नाम का हम लोग सिंबल बनाएंगे।
जैसे कि यहां पर आयरन का सिंबल क्या होता है? Fe होता है। आयरन का स्पेलिंग क्या? I R O N, लेकिन इसका सिंबल क्या होता है? Fe होता है, ठीक है। अब बोलिएगा सर आयरन में तो Fe आता ही नहीं है, तो भाई आयरन में Fe आता है, लेकिन यहां पर आयरन के लैटिन नेम में आता है, जहां पर कि आयरन का लैटिन नाम क्या होता है? फेरम होता है। और फेरम से ही फर्स्ट दो लेटर लिया गया है Fe, और यहीं से आयरन का सिंबल आ गया। इसी प्रकार से सोडियम का सिंबल होता है Na, सोडियम का सिंबल Na क्यों है? क्योंकि सोडियम का लैटिन नाम क्या है? नेट्रियम है, समझ गए। इसी प्रकार से पोटेशियम का सिंबल क्या होता है? K होता है। K क्यों होता है? क्योंकि यहां पर पोटेशियम को लैटिन में हम लोग कैलियम कहते हैं, समझ गए। तो इसी प्रकार से यहां पर जो नेमिंग है, सिंबल्स हैं, सिंबल्स कई बार यहां पर दूसरी भाषा के नाम से भी बनाए जाते हैं। अब समझ गए। तो इस प्रकार से क्या होता है, इस प्रकार से कई तरीके अपनाकर जितने भी एलिमेंट हैं उनके सिंबल्स बनाए जाते हैं, और इसी सिंबल को हम लोग यूज करते हैं जब भी हम लोग केमिकल रिएक्शन वगैरह लिखते हैं, समझ गए। तो ये सिंबल जो है आपको सभी एलिमेंट्स का अलग-अलग होगा, यानी जो हमारे पास 118 एलिमेंट्स हैं सभी एलिमेंट्स के सिंबल अलग-अलग होते हैं, और कोई भी दो एलिमेंट का सिंबल सेम नहीं होगा। मतलब कि आयरन का अगर Fe सिंबल है तो कोई भी दूसरा एलिमेंट का Fe नहीं हो सकता है, समझ गए। इसी प्रकार से हाइड्रोजन का H सिंबल है, कोई भी दूसरे एलिमेंट का सिंबल H नहीं है, सिर्फ और सिर्फ हाइड्रोजन का H है, समझ गए। तो यहां पर आपको क्या करना है, एक चीज मैं बता दूं जो आपके लिए बेहतर होगा, मतलब जरूरी नहीं है लेकिन आप कर लें तो ज्यादा बेहतर है, कि आप क्या करिए, 1 से लेकर 30 तक के जितने भी आपके एलिमेंट्स हैं उनका नाम, उनका सिंबल, एटॉमिक नंबर और हो सके तो atomic mass, ये थोड़ा रिवाइज कर लीजिए, पढ़ लीजिए, आगे के चैप्टर में भी यूज होगा, आगे के क्लास में भी बहुत आपका यूज होगा, ठीक है। अब यहां पर हमारे सामने अगला टॉपिक क्या है, अगला टॉपिक है atomic mass. इसी टॉपिक से जुड़ा हुआ है, एटम से ही जुड़ा हुआ है atomic mass. अब यहां पर देखिए, जब डाल्टन साहब अपना थ्योरी दे रहे थे, एटॉमिक थ्योरी, तब उन्होंने atomic mass की भी बात की थी। उन्होंने कहा था कि देखिए जो भी एलिमेंट होगा उसका एक खास atomic mass होगा, मतलब कि हर एलिमेंट का एटम का एक खास atomic mass होगा, ठीक है। अब यहां पर इन्होंने atomic mass को इतनी अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया, इतने अच्छे से इसको बता दिया, उसका सबूत दे दिया, एक्सप्लेन कर दिया कि बाद में जो भी साइंटिस्ट आए उन्होंने कहा कि यार अब क्या करना है, अब हम लोग को सिर्फ और सिर्फ atomic mass पर ध्यान देना है, इसी पर हम लोग कैलकुलेशन करेंगे, इसी को लेकर आगे बढ़ेंगे। इसीलिए आप देखिएगा कि जब यहां पर डाल्टन साहब की थ्योरी आई थी, डाल्टन एटॉमिक थ्योरी आया था, उसके बाद जो भी रिसर्च वगैरह हो रहा था, जो भी साइंटिस्ट लोग काम कर रहे थे, उसमें सारा फोकस atomic mass के ऊपर होता था, सारा एक्सप्लेनेशन atomic mass के आधार पर दिया जाता था, क्योंकि यहीं से सब लोगों को एक सपोर्ट मिल गया था, एक एक्सप्लेनेशन मिल गया था, इसी के आधार पर आगे सारे लोग रिसर्च कर रहे थे, सारे लोग काम कर रहे थे, ठीक है।
तो यहां पर यही कहता है कि आ, उनका थ्योरी इतनी अच्छी से एक्सप्लेन करता था लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन को कि भाई जो साइंटिस्ट थे उन्होंने क्या कहा किया, ATOMIC MASS नापना शुरू किया, ATOMIC MASS का कैलकुलेशन शुरू कर दिया। अब यहां पर देखिए ATOMIC MASS निकालना बहुत मुश्किल काम है भैया। देखो हम लोग ने देखा कि एटम कितना छोटा होता है, हमने देखा कि भाई ten to the power minus ten metre radius होता है हाइड्रोजन का एटम का। भाई कितना होता है हम लोग सोच भी नहीं सकते, इमेजिन भी नहीं कर सकते। तो इतने छोटे से एटम का आप कैलकुलेशन कैसे कीजिएगा कि उसका वजन कितना है? पॉसिबल नहीं है, बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। तो यहां पर क्या किया जाने लगा, यहां पर इसको बहुत मुश्किल काम था, इसलिए रिलेटिव ATOMIC MASS निकालना शुरू किया जाने लगा। अब यहां पर कैसे ये निकाला जाता था, तो भैया केमिकल रिएक्शन करवा के, LAW OF CHEMICAL COMBINATION का यूज करके कौन सा कंपाउंड बना, कौन सा कंपाउंड लगा था, इस आधार पर यहां पर ATOMIC MASS निकालना शुरू किया जाने लगा। जैसे उदाहरण के लिए यहां पर बताता है कि जैसे मान लीजिए कार्बन मोनोक्साइड बनाया गया, कार्बन मोनोक्साइड क्या है, कंपाउंड है। तो कार्बन मोनोक्साइड अगर हमें बनाना है तो कार्बन मोनोक्साइड बनाने के लिए हमको तीन ग्राम कार्बन चाहिए और चार ग्राम ऑक्सीजन चाहिए। मतलब कि कार्बन मोनोक्साइड में तीन ग्राम कार्बन लगेगा, चार ग्राम ऑक्सीजन लगेगा, तब जाकर सीओ बनेगा। इससे हमें क्या पता चला, इससे हमें पता चला कि यहां पर अगर हमें तीन ग्राम कार्बन चाह मिलेगा तो हमें चार ग्राम ऑक्सीजन चाहिए, तब जाकर सीओ बनेगा। समझ गए? तो इस प्रकार से यहां पर आपको क्या किया जाने लगा, आपको ATOMIC MASS निकालने का तरीका नि, निकाला जाने लगा। अब यहां पर बात है कि ये तो कुछ प्रूफ नहीं हुआ इससे, इससे तो यह पता चला कि भाई सीओ बनाने में कितना क्या लगेगा, ठीक है। अब इसी को आधार बनाकर आगे काम किया जाने लगा कि भाई कैसे सभी एलिमेंट के एटम को हम लोग तौल सकते हैं, उसको कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो भाई जब भी हमें मास निकालना होता है, वजन तौलना होता है, तो सबसे पहले हमें क्या जरूरी होता है, सबसे पहले एक यूनिट जरूरी होता है जिसको कि सब लोग जाने, सब लोग फॉलो करें, सब लोग एक प्रकार से एक्सेप्ट करें। जैसे आपका बॉडी है, आपका शरीर है, उसका वजन आप लोग कैसे तौलते हैं? बोलते हैं कि भाई मेरा शरीर जो है साठ किलो का है, मेरा वजन कितना है, सिक्सटी केजी है। तो केजी क्या है, एक यूनिट है, यानी एक किलो से आप लोग कंपेयर कर रहे हैं। कैसे? जैसे आप अगर अपने शरीर का वजन निकाल रहे हैं, बोल रहे हैं कि मेरा वेट है सिक्सटी केजी, तो सिक्सटी केजी का मतलब क्या? मतलब कि एक केजी का सिक्सटी गुना आपका शरीर है, ठीक है। इसी प्रकार से आप अगर कुछ सामान लेने जाते हैं, उसका वजन हुआ पांच केजी, तो मतलब क्या, आपका एक केजी का पांच गुना आपका उस सामान का वेट है। ये एक केजी क्या है, KG, one KG, KG is equal to a unit.
समझ गए? तो अब यहां पर जब हम लोग हम लोग वजन नाप रहे हैं एटम का, एटम का वजन मास कैलकुलेट करना है हमें, तो क्या वहां पर हम लोग केजी यूज कर सकते हैं? जी नहीं, नहीं कर सकते हैं। तो यहां पर सबसे पहले बात आया कि अगर हमें वजन कैलकुलेट करना है, ATOMIC MASS निकालना है, तो सबसे पहले हमें एक यूनिट चाहिए जिसके आधार पर सभी एलिमेंट का हम लोग मास निकाल सकें, मास कैलकुलेट कर सकें। तो यहां पर क्या किया गया, सबसे पहले आया क्या, ATOMIC MASS यूनिट, मतलब कि एक यूनिट एटम के लेवल का यूनिट तैयार किया गया जिससे कि हम लोग क्या कर सकें, सभी एटम का मास कैलकुलेट कर सकें। तो पहले इसको एएमयू कहा जाता था, ATOMIC MASS यूनिट कहा जाता था, लेकिन हाल फिलहाल में यहां पर जो आईयूपैक है उसने नेमिंग स्कीम चेंज कर दिया। अब इसको सिर्फ हम लोग यू लिखते हैं और यूनिफाइड मास इसको कहते हैं। तो भाई ये यूनिफाइड मास क्या है, ATOMIC MASS यूनिट क्या है, ये जरा सा समझते हैं। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर ये थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन आपको दिया है, ये अगर मैं समझाऊंगा तो थोड़ा सा आप कंफ्यूज हो जाएंगे। सीधे पॉइंट पर आते हैं और समझाते हैं, ठीक है, समझते हैं, समझाते हैं, ठीक है। यहां पर क्या किया गया, सबसे पहले सर्च किया गया कि भाई कौन सा ऐसा यूनिट लिया जाए जिससे कि हम लोग सभी atoms को नाप सके। समझ गए? जैसे अगर हम लोग देखें तो हम लोग एक केजी यूज करते हैं। केजी क्यों यूज करते हैं? क्योंकि भाई आसानी से कैलकुलेट हम लोग कर सकते हैं, सभी लोग आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं और इजी टू हैंडल है। अगर केजी के बजाय ग्राम में कैलकुलेट करना हो तो 1000 से डिवाइड कर दो, आपका क्या हो जाएगा, ग्राम आ जाएगा, केजी ग्राम में कन्वर्ट हो जाएगा। ये आपको सिंपल प्रोसीजर है। इसी प्रकार से जब यहां पर, जब यहां पर ये यूनिट खोजा जा रहा था, यानी कि जो एटम का मास कैलकुलेट करने के लिए यूनिट खोजा जा रहा था, तब यहां पर इनका टारगेट क्या था? इनका टारगेट था कि हमें एक ऐसा यूनिट चाहिए जिससे हम दुनिया में जितने भी एलिमेंट हैं उन सबका मास कैलकुलेट कर सकें और मास का जो वैल्यू मिले हमें वो किस में मिले, होल नंबर्स में मिले। होल नंबर्स में हम लोग उसको कैलकुलेट कर सकें या फिर होल नंबर के जितना नजदीक हो सके उतना कैलकुलेट कर सकें। मतलब कि वन टू थ्री इस प्रकार से हमें मास का वैल्यू मिले, या फिर अगर हमें डेसिमल्स में वैल्यू मिलता भी है तो 3.99 हो, जिसको कि आसानी से हम लोग 4 लिख सकें। इस प्रकार से यहां पर टारगेट था इनका। जब शुरुआत में इन लोगों ने मास को कैलकुलेट करना शुरू किया, मतलब मास को कैलकुलेट करने के लिए यूनिट खोजना शुरू किया, तो सबसे पहले इन्होंने क्या किया, यहां पर सबसे पहले ऑक्सीजन का एटम लिया और उसका एक प्रकार से सोलहवां हिस्सा कर दिया। मतलब कि ऑक्सीजन जो है, ऑक्सीजन जो है उसका मास जितना है इसका वन बाई सिक्सटीन क्या कर दिया, इसको यूनिट बना दिया। बोला कि देखो भैया, हमको दुनिया में जितना भी एलिमेंट है उसका अगर वजन तौलना है तो किससे तौलो, ऑक्सीजन के एटम के सोलहवें हिस्से से तौलो।
समझ गए? है या नहीं है? है। इसी प्रकार से शुरू में तौला गया। अब जैसे हम लोग यहां पर क्या करते हैं, वजन तौलते हैं। हमारे आसपास की दुनिया में हम लोग केजी भी यूज करते हैं, लेकिन केजी को छोड़ करके हम लोग ग्राम भी यूज करते हैं। क्यों भाई, क्यों यूज करते हैं? इसलिए यूज करते हैं कि मान लो कोई सामान है वन केजी से कम है, तो उसको हम कैसे निकालेंगे? बोलेंगे वन बाई टू केजी। ऐसे हर जगह नहीं चलता है, इसीलिए ग्राम यूज किया जाता है कि भाई कितना है, 500 ग्राम है, ताकि हमें क्या मिले, होल नंबर मिल जाए। इसीलिए यहां पर ऑक्सीजन का वन सोलहवां हिस्सा लिया गया और बनाया गया कि भाई देखो इसी से कंपेयर करके हम लोग मास निकालेंगे। अब आपके मन में एक बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आ रहा होगा, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है कि भाई देखो हम लोग यहां पर ऑक्सीजन ले रहे हैं और ऑक्सीजन लेकर के वन बाई सिक्सटीन कर रहे हैं और इसको यूज कर रहे हैं यूनिट के रूप में, लेकिन हमारे पास एक एटम ऐसा है हाइड्रोजन, जो कि जिसमें वन इलेक्ट्रॉन है, वन प्रोटॉन है और उसका जो मास है वो एक प्रकार से सबसे कम होता है। तो हम लोग हाइड्रोजन को क्यों नहीं लेते हैं, हाइड्रोजन को एक्सेप्ट क्यों नहीं करते हैं, हाइड्रोजन को एज ए यूनिट हम लोग क्यों यूज नहीं करते हैं? इसका कारण है यहां पर कि हाइड्रोजन का मास अगर आप डिटेल में देखें, अच्छी तरीके से देखें, तो हाइड्रोजन का मास होता है 1.008। ये तो आपको लग रहा है कि वन के बराबर है, लेकिन जब इससे हम लोग टाइटेनियम का वैल्यू निकालेंगे या फिर वेनेडियम, क्रोमियम या फिर हाफनियम, इन सब का वैल्यू निकालेंगे तो हमें होल नंबर नहीं मिलेगा, होल नंबर से बहुत इधर उधर वैल्यूज मिलेंगे। तो टारगेट क्या था? टारगेट था कि हमें एक ऐसा यूनिट चाहिए जिसका अगर हम लोग कैलकुलेशन करें तो सभी Atoms का, सभी एलिमेंट्स का जो मास मिले वो हमें वो होल नंबर में मिले या फिर होल नंबर के आसपास मिले। तो बहुत सारी चीजों पर साइंटिस्ट लोगों ने गौर किया, रिसर्च किया, पता किया, तब उनको क्या पता चला? उनको पता चला कि यहां पर हम लोग क्या कर सकते हैं, ऑक्सीजन को ले सकते हैं। ऑक्सीजन का 116 हम लोग कर दें तो उससे हम लोग क्या कर पाएंगे, उससे आसानी से सारे Atoms का जो मास होगा वो हम लोगों को होल नंबर में मिल जाएगा। समझ गए? इसलिए यहां पर हम लोगों का ऑक्सीजन सबसे पहले लिया गया, ठीक है। ऑक्सीजन को यूनिट के रूप में यूज किया गया, ऑक्सीजन को नहीं, ऑक्सीजन के वन बाई सिक्सटींथ पार्ट को। क्यों? अब उसका साइंटिस्ट लोग अच्छे से एक्सप्लेनेशन देने पाएंगे, लेकिन यहां पर यह एक्सेप्ट किया गया, ठीक है। अब यहां पर इसका क्या रीजन है? रीजन दो बताए गए हैं, ठीक है, कि ऑक्सीजन को क्यों एक्सेप्ट किया गया। पहला रीजन बताया गया कि ऑक्सीजन जो है वो बहुत सारे एलिमेंट के साथ रिएक्ट करता है और कंपाउंड फॉर्मेशन करता है, और साथ में ये atomic mass यूनिट जो है ये लगभग सभी एलिमेंट का होल नंबर में वैल्यू दे देता है। मतलब कि जितना भी कैलकुलेशन करे, जो भी आप एलिमेंट लेते हैं उसका वैल्यू, मास का वैल्यू आपको इसमें मिल जाएगा, होल नंबर में मिल जाएगा। मतलब डिविजिबल है, आसानी से डिविजिबल है सभी एलिमेंट का मास, ठीक है।
अब इसके बाद अगर हम लोग बात करें, लेकिन आगे चल करके ऑक्सीजन को हटा दिया गया, बोला गया कि भैया देखो ऑक्सीजन को हम लोग यूज अब नहीं करेंगे। 1961 में, 1961 में क्या हुआ, जो आ, 1961 में यह चेंज कर दिया गया कि अब हम लोग ऑक्सीजन को यूज नहीं करेंगे बल्कि कार्बन 12 आइसोटोप का यूज करेंगे। अब ये आइसोटोप क्या होता है, देखिए कार्बन जो है या फिर कोई भी एलिमेंट जो है वो एक फॉर्म में नहीं कई फॉर्म में पाया जाता है, तो इसी को अलग अलग फॉर्म में पाया जाता है, उसी को आइसोटोप कहते हैं। तो यहां पर कार्बन 12 आइसोटोप कहने का मतलब है कि वैसा कार्बन का एटम जिसका 12 मास वैल्यू है, ठीक है। और भी बहुत डिटेल होता है, यहां पर मैं उसको नहीं फोकस कर रहा हूं, बस जान लीजिए कि कार्बन 12 आइसोटोप को यूज किया गया स्टैंडर्ड रेफरेंस के लिए ATOMIC MASS कैलकुलेट करने के लिए। मतलब कि जिस प्रकार से ऑक्सीजन को हम लोग यूज कर रहे थे, अब हम लोग क्या करेंगे, ऑक्सीजन को छोड़ करके अब कार्बन 12 का यूज करेंगे, यानी कि C12 का वन बाय ट्वेल्थ पार्ट को अब हम क्या करेंगे, एज अ यूनिट लेंगे, और ये हमारा यूनिट होगा जिसके आधार पर वर्ल्ड के सारे एटम, सारे एलिमेंट का मास कैलकुलेट किया जाएगा। समझ गए? तो यहां पर यही कहता है कि one atomic mass unit is mass unit equal to exactly one twelfth the mass of one atom of carbon atom. यहां से अगर आपसे पूछे define unit atomic mass, atomic mass unit, तो आप यहां से डिफाइन उसको कर सकते हैं। और यहां पर कहता है कि the relative atomic mass of all elements have been found with respect to an atom of carbon 12। Carbon को क्यों लिया गया? क्योंकि कार्बन का 1/12 हिस्सा अगर हम लोग कर दें मास का, तो उससे जितने भी एलिमेंट हैं उन सबका मास का वैल्यू हमें होल नंबर में मिल जाएगा, आसानी से सारे डिविजिबल हैं। इसलिए हम लोग यहां पर क्या किए, कार्बन को हम लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। कहता है यहां पर उदाहरण दिया गया है, उदाहरण क्या है कि भाई यहां पर फ्रूट सेलर का उदाहरण दिया गया है। फ्रूट सेलर का उदाहरण कि भाई यहां पर कार्बन 12 काम कैसे करता है यह समझाने के लिए। तो भाई ये उदाहरण मुझे लगा कि ज्यादा अगर इस पर फोकस करेंगे ना तो आप और भी कंफ्यूज हो जाएंगे, इसलिए यहां पर मैं शॉर्ट में समझाने की कोशिश करता हूं। अगर समझ में आ जाए तो अच्छी चीज है, नहीं समझ में आए तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। अब यहां पर कह रहा है कि कोई फ्रूट सेलर है, फ्रूट सेलर है, ठीक है, उसके पास कोई वजन तोलने वाली व्यवस्था नहीं है, जैसे कि उसके पास वन केजी टू केजी का कोई उसके पास बटखरा नहीं है, मतलब तोलने के लिए कुछ नहीं है, ठीक है। तो वो क्या करता है, वो एक वाटरमेलन मेलन लेता है, उसके पास बहुत सारे वाटरमेलन है, एक वाटरमेलन लेता है और उसका वो बारह हिस्सा कर देता है। इस वाटरमेलन का बारह हिस्सा कर देता है। क्यों? क्योंकि इसके बारहवां हिस्सा करने से उसके पास जितने भी वाटरमेलन हैं उसको वो आसानी से तौल सकता है। कैसे तोल सकता है भाई? कोई वाटरमेलन है इसके आधे साइज का, ठीक है, आधे साइज का है, तो भाई वो बोलेगा कि वन बाई ट्वेल्व इंटू सिक्स, ठीक है, मतलब क्या, यहां पर एक बटा बारहवां हिस्सा यूनिट है तो इसका छह कर दो तो इसका आधा हो जाएगा, मतलब कि इतना हमारा वजन तौला गया। ठीक है, और बोल देता है कि भाई इसका दाम कितना, दो रुपए इसका दाम है, तो तुम हमको कितना दे दो, हमको बारह रुपए दे दो। मतलब कि इस पूरे यूनिट का दाम कितना है, चौबीस रुपया, तो आधा का दाम कितना, बारह रुपया। ठीक है, उसी से और छोटा उसके पास एक वाटरमेलन है जो कि इसके साइज का वन फोर्थ है, तो आसानी से वो भी वो कैलकुलेट कर सकता है। कोई इसके पास वाटरमेलन है जो कि इससे दुगना है तो भी कैलकुलेट कर सकता है। कोई वाटरमेलन है जो कि इससे वन पॉइंट फाइव टाइम्स है तो भी आसानी से वन बाई ट्वेल्व से कैलकुलेट कर सकता है। क्यों भाई, 1.5 टाइम्स मतलब, मतलब कि लगभग 18 यूनिट इस प्रकार से, और यहां पर 18 इंटू टू मतलब कि उसको क्या मिलेंगे, 36 रुपए मिलेंगे। क्यों? क्योंकि एक बटा बारहवें हिस्से का दो रुपए दाम उसने रखा है और यहां पर उसके पास कुल 18 हिस्से हैं, तो यहां पर क्या हो गया, यहां पर हो गया आपका क्या, कुल मिलाकर 36 रुपए। ठीक है, तो इस प्रकार से यहां पर क्या हुआ, यहां पर आपका ये चीज जो है यूनिट काम करता है इस प्रकार से, ATOMIC MASS यूनिट, और इस प्रकार से कैलकुलेशन किया जाता है। ठीक है, आगे कहता है कि similarly the relative atomic mass of the atom of an element is defined as the average, average mass of the atom as compare to the one by twelfth mass of one carbon twelve atom. अब यहां पर रिलेटिव ATOMIC MASS क्या होता है यह भी पूछेगा, तो यहां पर कहता है कि रिलेटिव ATOMIC MASS का मतलब average mass, average mass of atom compared to one by twelve of mass of carbon twelve atom. अब यहां पर कुछ आपको मास दिए गए हैं ATOMIC MASS, जैसे कि अगर आप देखें one by twelve C by twelve जो आपका यूनिट लिया गया है उसमें आप क्या देख रहे हैं कि लगभग सारे क्या हैं आपको होल नंबर में, जैसे हाइड्रोजन वन मिल गया, कार्बन ट्वेल्व मिल गया, नाइट्रोजन फोर्टीन, सिक्सटीन, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी फोर, थर्टी टू, एक आपको सिर्फ है यहां पर क्लोरीन जो कि थर्टी फाइव पॉइंट फाइव है। तो भाई एक सौ अठारह में से एक दो चार अगर ऊपर नीचे होंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ज्यादातर का कैलकुलेशन हमारे लिए आसान हो जाता है। ठीक है, तो ये चीज यहां पर आपका कंसेप्ट है किस चीज का, ATOMIC MASS का। अब यहां पर आगे देखें तो आगे यहां पर बात करता है कि हाउ डू atoms एग्जिस्ट, मतलब जो atoms है वो किस रूप में एग्जिस्ट करते हैं। तो यहां पर कहता है कि atoms of most element are not able to exist independently, atoms form molecules and ions. These molecule or ions aggregate in large number to form the matter that we can see, feel or touch. तो यहां पर कहता है कि जो atoms होते हैं वो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट नहीं करते हैं, मतलब कि हमारे आसपास जो भी चीज हम देख रहे हैं, जो हमारे पास एक सौ अठारह एलिमेंट्स हैं, वो सारे एलिमेंट जो होते हैं वो एटम के रूप में एग्जिस्ट नहीं करते हैं, बल्कि ये एटम क्या करते हैं, ये या तो molecule के रूप में एग्जिस्ट करेंगे या फिर आयंस का फॉर्मेशन करेंगे। जैसे कि अगर हम लोग देखें, हम लोग हाइड्रोजन के बारे में जानते हैं, तो हाइड्रोजन हाइड्रोजन के रूप में एग्जिस्ट नहीं करता है, बल्कि वो H2 molecule का फॉर्मेशन करता है और molecule के रूप में प्रेजेंट होता है। जो ऑक्सीजन हम लोग इनहेल करते हैं, लेते हैं, वो ऑक्सीजन O के रूप में नहीं रहता है, बल्कि O2 molecule का फॉर्मेशन करता है। इसी प्रकार से आप नाइट्रोजन का नाम जानते हैं तो नाइट्रोजन N के रूप में नहीं रहता है, बल्कि N2 का फॉर्मेशन करता है, नाइट्रोजन molecule के रूप में रहता है। तो जो भी हमारे आसपास atoms हैं, जो भी atoms हैं हमारे वर्ल्ड में, वो atoms एटम के रूप में एग्जिस्ट नेचर में नहीं करते हैं, बल्कि वो molecule के रूप में या फिर आयंस के रूप में एग्जिस्ट करते हैं। ठीक है, अब यहां पर आगे देखें तो कहता है कि ये जो molecules आयंस जो हैं, ये जब एग्रीगेट करते हैं, बहुत बड़ी मात्रा में प्रेजेंट होते हैं, तब ये हमारे आसपास के मैटर का फॉर्मेशन करते हैं, जिनको कि हम देख सकते हैं, फील कर सकते हैं, टच कर सकते हैं। अब जैसे यहां पर अगर मैं बात करूं तो यहां पर यह पेन आपको दिख रहा है, यह पेन आपको दिख क्यों रहा है? क्योंकि यहां पर इस पेन के अंदर जो भी एटम है, जैसे कार्बन है, ऑक्सीजन है, हाइड्रोजन है, जो भी है, वो बहुत बड़ी मात्रा में प्रेजेंट है। यहां पर लाखों करोड़ों अरबों की संख्या में atoms जो थे उन्होंने कंबाइन करके कुछ molecule का फॉर्मेशन किया और ये molecule करोड़ों की संख्या में हमारे आंखों के सामने जमा हुए, जिसकी वजह से हम ये चीज देखने पा रहे, इस पेन को देखने पा रहे। इसी प्रकार से आपके आसपास जो भी चीज आपको दिखता है, जैसे कि ये यहां पर ग्लास देखिए, ये कॉनिकल फ्लास्क है, यहां पर ये आप देख क्यों रहे हैं, छू क्यों रहे हैं? क्योंकि यहां पर जो भी atoms हैं उन्होंने molecule का फॉर्मेशन किया और molecule हमारे पास लाखों करोड़ों की संख्या में जमा हुए, तो इस रूप में आए जो कि जिनको कि हम देख सकते हैं। यही चीज कहता है कि भाई देखिए, जो हमारे एलिमेंट्स होते हैं, यानी कि जो यहां पर atoms होते हैं, atoms क्या करते हैं, molecules के रूप में एग्जिस्ट करते हैं, या फिर हम कह सकते हैं कि molecules का फॉर्मेशन करते हैं। और यही molecules और साथ में आयंस जब बहुत बड़ी मात्रा में एग्रीगेट बनाकर हमारे सामने होते हैं, तब हम उनको देख पाते हैं, ऐसे मैटर का फॉर्मेशन करते हैं जिनको हम देख पाते हैं, छू पाते हैं, फील कर पाते हैं। ठीक है, अब यहां पर देखिए क्वेश्चन है, क्वेश्चन में आपको क्या पूछ रहा है, define the atomic mass unit. Atomic mass unit आपको डिफाइन करना है और साथ में पूछता है कि why is it not possible to see an atom with naked eye. Naked eye की मदद से हम लोग एटम को क्यों नहीं देख सकते? भाई सिंपल सी बात है कि बहुत छोटा इसका साइज होता है। अब यहां पर आगे हमारे सामने क्वेश्चन क्या है, व्हाट इज अ molecule. आखिर molecule क्या होता है? Molecule के बारे में अभी हमने थोड़ी मोड़ी बात की थी, ठीक है। तो कहता है कि a molecule is in general a group of two or more atoms that are chemically bonded together, that is tightly held together by attractive forces. तो molecule क्या होता है? एक प्रकार का ग्रुप होता है दो या फिर दो से ज्यादा atoms का, जो कि आपस में केमिकल बॉन्ड से जुड़े हुए होते हैं।
और केमिकल बॉन्ड का मतलब क्या? एक प्रकार का ऐसा टाइट फोर्स जो कि दोनों एटम को साथ में बाइंड करके रखता है। जैसे अगर हम लोग देखें तो यहां पर molecule का सबसे अच्छा उदाहरण क्या है? ऑक्सीजन, O2 क्या है? एक प्रकार का molecule है। इसी के जैसा H2 क्या है? एक प्रकार का molecule है। इसी प्रकार से H2O क्या है? यह भी एक प्रकार का molecule है। तो यहां पर क्या हो रहा है? यहां पर ऑक्सीजन के दो atoms आपस में जुड़े हुए हैं, आपस में बॉन्डेड हैं। यहां पर आपको हाइड्रोजन के दो atoms, यहां पर इनके बीच में क्या है? एक प्रकार का केमिकल बॉन्ड है, इनके बीच में बॉन्ड है और यहां पर ये दोनों जुड़े हुए हैं। इसी के साथ ही H2O में क्या है? हाइड्रोजन के दो एटम, ऑक्सीजन का एक एटम, इनके बीच में क्या है? एक प्रकार का बॉन्ड है, जिसको यहां पर अट्रैक्टिव फोर्सेस भी कहा गया। ठीक है, अब बॉन्ड क्या होता है, कैसे बनता है, ये सारी चीजें डिटेल आपको क्लास टेंथ में पढ़नी है। यहां पर क्या पढ़ना है? यहां पर आपको molecules के बेसिक के बारे में जानना है कि भाई molecule क्या होता है। ठीक है, अब यहां molecule का डेफिनेशन भी दिया गया है। कहता है कि a molecule can be defined as the smallest particle of an element और a compound that is capable of an independent existence and shows all the property of that substance. अब यहां पर क्या कहता है कि molecule एक प्रकार का स्मॉलेस्ट पार्टिकल है किसी भी एलिमेंट का और साथ में किसी भी कंपाउंड का, जो कि इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस रख सकता है और उस सब्सटेंस के प्रॉपर्टीज को शो कर सकता है। जैसे यहां पर देखें तो ये क्या है? H2O का molecule है। मतलब कि जो हमारे पास वाटर होता है, H2O होता है, उसका सबसे बेसिक यूनिट क्या है? ये है H2O का एक molecule. तो ये क्या हुआ? हमारा स्मॉलेस्ट पार्टिकल हुआ वाटर का H2O का। इसी प्रकार से जो ऑक्सीजन हम लोग इनहेल करते हैं वो ऑक्सीजन क्या O के रूप में प्रेजेंट होता है? जी नहीं, O2 के रूप में प्रेजेंट होता है। और ये O2 क्या है? एक प्रकार का molecule है जो कि ऑक्सीजन के नेचर को, ऑक्सीजन के प्रॉपर्टीज को शो करता है। समझ गए? मतलब कि यहां पर क्या है, ये जो ऑक्सीजन होगा, हाइड्रोजन होगा, वो किस रूप में है? वो molecule के रूप में है। समझ गए? तो यहां पर देखिए कहता है कि atoms of the same element और of different element can join together to form molecules. कहता है कि हमारे जो molecules होते हैं वो दो प्रकार से बन सकते हैं। पहला तो हो सकता है कि यहां पर सेम एलिमेंट के एटम आकर जुड़ जाएं और वहां पर molecule बना दें, और दूसरा कंडीशन हो सकता है कि यहां पर अलग-अलग एलिमेंट आए और वो जुड़कर क्या बना दे, molecule बना दे। जैसे यहां पर H2O क्या है, एक molecule है जिसमें कि दो प्रकार के एलिमेंट आपस में जुड़ रहे हैं, दो प्रकार के एलिमेंट का एटम जुड़ रहा है। लेकिन O2, H2 या फिर हमारा N2, ये क्या है, ये क्या है, एक प्रकार का molecule है जिसमें कि सेम टाइप ऑफ एटम आपस में जुड़ रहे हैं। तो दोनों प्रकार से यहां पर एटम क्या हो सकते हैं, जुड़ सकते हैं, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़े तो इसी चीज को आगे बढ़ाते हुए क्या कहता है, molecules ऑफ एलिमेंट्स, यानी जो एलिमेंट्स होते हैं उनका molecule के बारे में हमें जानना है कि जो एलिमेंट्स होते हैं वो आपस में जुड़कर किस प्रकार से हमारे molecule का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। तो कहता है कि the molecules of an element are constituted by same type of atom, यानी एलिमेंट जब molecule का फॉर्मेशन करते हैं, एलिमेंट का जब molecule बनता है तो वहां पर क्या होता है, सेम टाइप ऑफ एटम आपस में जुड़ते हैं। अब यहां पर जो हमारा molecule बनता है एलिमेंट के जुड़ने से, सेम टाइप ऑफ एलिमेंट के जुड़ने से, वो कई प्रकार के हो सकते हैं। जैसे यहां पर बहुत सारे एलिमेंट होते हैं, जैसे कि आर्गन, हीलियम, ये सारे जो molecule होते हैं, इनका जो molecule होता है उसमें सिर्फ एक एटम होता है। अब एक एटम क्यों होता है भाई? क्योंकि यहां पर इनका वैलेंसी फील्ड रहता है, वैलेंस सेल्ड फील्ड रहते हैं। अब ये क्या होता है अगले चैप्टर में आपको पता चलेगा। मतलब यहां पर इनको रिएक्शन करने की जरूरत नहीं होती है और ये नेचर में फ्रीली एग्जिस्ट कर सकते हैं आर्गन के रूप में, हीलियम के रूप में, यानी कि सिर्फ एक एटम रहेगा और ये एग्जिस्ट कर जाएंगे। समझ गए? यहां पर क्या कहता है कि यहां पर ये वन एटम वाले molecule होते हैं, किसके? आर्गन के, हीलियम के, और भी जो दूसरे नोबल गैसेस हैं वो सारे, ठीक है। अब इसके बाद कहता है कि but this is not the case with most of the non metals. अब दूसरे कई सारे नॉन मेटल्स हैं उनको अगर आप देखेंगे तो ऐसा नहीं होता है, क्योंकि यहां पर ये सारे क्या हैं, ये भी एक प्रकार से नॉन मेटल, ठीक है। कहता है कि for example a molecule of oxygen consist of two atom of oxygen. तो हमने देखा कि भाई O2 क्या है, ऑक्सीजन का molecule है जिसमें कि दो एटम होते हैं, ठीक है। अब इसी के बाद हम लोग देखें तो कहता है कि hence it is known as diatomic molecule. यहां पर सिंगल एटम का molecule होगा तो उसको हम क्या कहेंगे, मोनो एटॉमिक molecule होगा कहेंगे, ठीक है। और साथ में ऑक्सीजन में दो एटम होते हैं तो हम क्या कहेंगे, डाई एटॉमिक molecule कहेंगे, ठीक है। इसी के साथ ही अगर तीन एटम ऑक्सीजन के आपस में जुड़ जाएं और molecule बना दें तो उसको हम O3 कहेंगे और इसका नाम क्या होता है, ओजोन होता है। तो O3 अलग है, O2 अलग है। O2 जो ऑक्सीजन है उसको हम लोग लेते हैं अपने शरीर के अंदर अपने आप को जिंदा रखने के लिए, लेकिन हमारे अर्थ पर, पृथ्वी पर ओजोन नाम का एक गैस का लेयर पाया जाता है, ठीक है, जिसको कि ओजोन लेयर भी कहा जाता है, तो वो दूसरा काम करता है, समझ गए। तो ये दोनों अलग-अलग चीजें हैं, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़ें तो यहां पर आगे क्या कहता है, आगे कहता है कि the number of atom constituting a molecule is known as its atomicity, ठीक है।
आगे कहता है कि metals and some other elements such as carbon do not have a simple structure but consist of very large and indefinite of atom bonded together. अब यहां पर कहता है कि मेटल्स और बहुत सारे दूसरे एलिमेंट जैसे कि कार्बन जो होते हैं उनका कोई भी एक सिंपल स्ट्रक्चर नहीं होता है, और ये जब एक प्रकार से रिएक्शन करते हैं या फिर बॉन्ड बनाते हैं तो ये कई सारे आपको Atoms को साथ में जोड़ करके बॉन्ड बनाते हैं। अब यहां पर कहता है कि let us look at the atomicity of some non metals. कुछ नॉन मेटल के एटॉमिसिटी को दिखाया गया है। जैसे यहां पर नॉन मेटल में बात की गई है आर्गन की, तो आर्गन क्या है, एक मोनो एटॉमिक molecule का फॉर्मेशन करता है, मतलब कि इसमें एक सिर्फ आर्गन रहेगा, ठीक है। हीलियम भी क्या है, मोनो एटॉमिक है, जिसमें कि इसके molecule में सिर्फ He होगा, एक एटम होगा। इसी प्रकार से जो ऑक्सीजन है वो डाई एटॉमिक है, मतलब कि यहां पर क्या होगा, O2 बनेगा। यहां पर हाइड्रोजन भी डाई एटॉमिक है, H2 बनेगा। नाइट्रोजन भी डाई एटॉमिक है, N2 बनेगा, ठीक है। इसके बाद क्लोरीन क्या है, डाई एटॉमिक है, Cl2 बनेगा। लेकिन यहां पर फॉस्फोरस टेट्रा एटॉमिक है, हमेशा फॉस्फोरस का P4 बनेगा, और साथ में सल्फर पॉलीएटॉमिक है, यानी कि S8 बनेगा, ठीक है। 8 इसमें एटम होंगे, अ, सल्फर के molecule में, ठीक है। तो इस प्रकार से अलग-अलग जो एलिमेंट होते हैं उनका अलग-अलग molecule बनता है और अलग-अलग उसमें संख्या में Atoms जुड़ते हैं, ठीक है। अब इसके बाद आगे बढ़ें तो आगे हमारे सामने क्या है, Molecules ऑफ कंपाउंड्स, यानी कंपाउंड के molecule की अब हम लोग बात करने वाले हैं। अब देखिए एलिमेंट का molecule में हमने क्या देखा कि भाई सेम टाइप ऑफ एटम जुड़ेंगे और एलिमेंट का molecule बनेगा। यहां पर कंपाउंड का molecule मतलब क्या, मतलब कि कोई कंपाउंड है उसका एक हमारा बेसिक यूनिट, जैसे H2O क्या है, हमारा कंपाउंड का molecule है। H2O यानी कि जब हमारे पास वाटर बहुत ज्यादा मात्रा में, जैसे इसके अंदर वाटर है इस बोतल के अंदर, तो क्या है यहां पर कंपाउंड है, ठीक है। इस कंपाउंड का जब एक बेसिक सिंपल यूनिट हम लोग लेंगे तो वो क्या होगा, H2O का एक molecule होगा, ठीक है। और यही molecule जब बहुत बड़ी मात्रा में एग्रीगेट फॉर्म में हमारे पास होगा तब क्या होगा, वो कंपाउंड कहलाएगा, ठीक है। सिंपल सी बात है। कहता है कि atoms of different element join together in definite proportion to form molecules of compound. यहां पर कहता है कि Atoms जो हैं अलग-अलग एलिमेंट के डेफिनेट प्रोपोर्शन में जब ज्वाइन होते हैं तो वो क्या बनाते हैं, कंपाउंड के molecule. जैसे H2O, यहां पर दो एटम है हाइड्रोजन के, एक एटम है ऑक्सीजन का, तो ये क्या बन गया, एक molecule बन गया, किसका, ह-, हमारे वाटर के कंपाउंड का, ठीक है। Few examples are given in table 3.4, 3.4 table में दिया हुआ है, तो टेबल 3.4 यहां पर देख सकते हैं। इसमें यहां पर क्या कह रहा है कि यहां पर आपको जो कंपाउंड्स हैं उनके molecule के बारे में बता रहा है। कंपाउंड्स का molecule मतलब क्या, मतलब कि हमारे अलग-अलग टाइप ऑफ एटम जुड़ रहे हैं फिक्स्ड रेशियो में और क्या कर रहे हैं, एक molecule का फॉर्मेशन कर रहे हैं। जैसे उदाहरण के लिए यहां पर वाटर का सबसे पहले दिया गया है, वाटर क्या है, H2O।
H2O में हमारा क्या हो रहा है, H2O में यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन आपस में जुड़ रहे हैं, मास के हिसाब से वन इज टू एट का रेशियो यहां पर इनका जुड़ाव का हो रहा है। इसी प्रकार से अमोनिया है NH3, NH3 में क्या हो रहा है, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन जुड़ रहे हैं और इनका मास का रेशियो क्या है, फोर्टीन इज टू थ्री है। इसी प्रकार से कार्बन डाइऑक्साइड CO2 है जिसमें कार्बन और ऑक्सीजन आपस में जुड़ रहे हैं थ्री इज टू एट रेशियो में, ठीक है, मास के हिसाब से यहां पर दिया गया है, एटम के नंबर की यहां पर बात नहीं हो रही है, ठीक है। तो ये आपका क्या है, molecule ऑफ सब कंपाउंड। कंपाउंड का molecule अलग चीज है, एलिमेंट का molecule अलग चीज है, ये दोनों चीज समझ गए, दोनों में क्या डिफरेंस है। कंपाउंड का molecule मतलब कोई कंपाउंड है उसका एक यूनिट, हमने जैसे H2O का क्या है, कंपाउंड। कंपाउंड कब होगा, जब हमारे पास बहुत बड़ी मात्रा में वो प्रेजेंट होगा। Molecule मतलब क्या, एक उसके यूनिट की बात हो रही है, एक बेसिक यूनिट की, ठीक है। अब यहां पर देखिए एक चीज जब बात करता है जो कि आगे के क्लासेस में आपको पढ़ना होगा कि सारे कंपाउंड molecule नहीं होते और सारे molecule कंपाउंड नहीं होते, समझ गए। इनमें कुछ बेसिक डिफरेंस भी होता है, आगे के क्लासेस में आप डिटेल में पढ़ेंगे, यहां पर मैं उस पर फोकस नहीं कर रहा हूं, वो चीज आगे आप फोकस कीजिएगा, ठीक है। अब यहां पर एक आपको एक्टिविटी दिया गया है, एक्टिविटी में क्या कह रहा है, यहां पर कह रहा है कि भाई देखो यहां पर आपको क्या करना है, रेशियो से, मतलब कि मास के रेशियो से, atomic mass से आपको क्या कैलकुलेट करना है कि कोई भी कंपाउंड बनेगा उसमें रेशियो क्या निकलेगा, सिंपलेस्ट रेशियो क्या होगा, मतलब कितने एटम, जैसे H2O है उसमें H का कितना एटम होगा और ऑक्सीजन का कितना एटम होगा, ये आपको यहां पर कैलकुलेट करना है। तो यहां पर मास का रेशियो और atomic mass दिया जाएगा, उससे आपको ये कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो ये आप थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा, देख लीजिएगा। इसके बाद हमारे पास यहां पर टॉपिक आता है, टॉपिक नंबर 3.3.3। अब यहां पर हमें बात करना है what is an ion, ion क्या होता है, ठीक है। तो यहां पर कहता है कि compounds composed of metals and non metals contained charged species, यानी कि जब मेटल और नॉन मेटल के कंपाउंड बनते हैं तो इनमें कुछ चार्ज स्पीसीज होते हैं। जैसे कि यहां पर अगर मैं आपको बताऊं तो यहां पर आपको मेटल और नॉन मेटल का एक सबसे पॉपुलर कंपाउंड है NaCl। NaCl क्या है, एक मेटल और नॉन मेटल का कंपाउंड है। इसमें जो यहां पर अगर आप देखें तो यहां पर चार्ज्ड पार्टिकल्स होते हैं। चार्ज्ड पार्टिकल्स मतलब जैसे कि यहां पर Na प्लस होगा और साथ में Cl माइनस होगा। तो ये दोनों क्या हैं, ये दोनों चार्ज्ड पार्टिकल्स हैं जो कि एक दूसरे से जुड़े हुए रहते हैं, एक दूसरे से बॉन्ड बनाए हुए रहते हैं, इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड उसको हम कहते हैं। अब ये इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड क्या है, नेक्स्ट क्लास में, क्लास टेंथ में आपको पढ़ना होगा। तो यहां पर क्या होता है कि यहां पर एक चीज आपको मैं समझाना चाहता हूं कि यहां पर जो हमारे ये मेटल्स होते हैं और नॉन मेटल्स होते हैं, ये चार्ज पार्टिकल का फॉर्मेशन करते हैं। कैसे फॉर्मेशन करते हैं? तो देखिए जो मेटल्स होते हैं उनमें एक प्रकार से जो आउटर मोस्ट सेल होता है, जिसको कि वैलेंस शेल कहते हैं, ये चीज वैलेंस शेल वगैरह क्या होते हैं नेक्स्ट चैप्टर में आपको अच्छे से पढ़ना है। आउटर मोस्ट सेल होता है, वैलेंस शेल होता है, उसमें एक्स्ट्रा Atoms होते हैं, ठीक है। जैसे अगर हम लोग बात करें तो जो हमारा सोडियम है उसमें आउटर मोस्ट सेल में क्या है, एक इलेक्ट्रॉन है, एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। अब यहां पर ये जो एटम है, किसका एटम, सोडियम का एटम, वो कोशिश करता है कि इस इलेक्ट्रॉन को हम लोग लूज कर दे। वो एटम क्या कोशिश करेगा कि इसको फेंको बाहर, जल्दी फेंको। क्यों भाई, बाहर फेंकने पर इसका जो नेक्स्ट सेल है उसमें आठ एटम हो जाएंगे, सॉरी आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे और इसका ऑक्टेट पूरा हो जाएगा। तो यहां पर क्या होगा, यहां पर ये जो सोडियम का सोडियम का एटम है ना, ये जब इस इलेक्ट्रॉन को लूज कर देगा, आउटर मोस्ट सेल में से एक इलेक्ट्रॉन को लूज कर देगा, तो इसके पास एक इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाएगी। तो उससे क्या फर्क पड़ेगा? उससे यह फर्क पड़ेगा कि जो यहां पर सोडियम होता है, कोई भी एटम होता है, उसमें न्यूट्रॉन सॉरी प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन का संख्या क्या होता है, बराबर होता है, ठीक है। और प्रोटॉन पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल होता है, इलेक्ट्रॉन निगेटिवली चार्ज पार्टिकल होता है। जैसे सोडियम में अगर हम लोग बात करें तो यहां पर क्या है, इलेवन, इलेवन इलेक्ट्रॉन और इलेवन प्रोटॉन। अब जब इलेवन की जगह पर मात्र टेन इलेक्ट्रॉन बचेंगे तो यहां पर पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल की संख्या कितनी है, इलेवन, निगेटिवली चार्ज पार्टिकल की संख्या कितनी है, टेन। तो एक पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल की क्या हो गया, ज्यादा हो गया। तो इस सोडियम के एटम पर क्या आ गया, एक पॉजिटिव चार्ज आ गया। तो यहां पर क्या बन गया, पॉजिटिव चार्ज बन गया, मतलब कि क्या, कटायन बन गया। क्यों भाई, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का लॉस हुआ इसकी वजह से। वहीं अगर कोई दूसरा हम लोग देखें एलिमेंट, जैसे क्लोरीन की बात करते हैं, Cl की बात करते हैं, क्लोरीन, क्लोरीन में कितने हमारे इलेक्ट्रॉन होते हैं, 17। प्रोटॉन कितने होते हैं, 17। 17 पॉजिटिव चार्ज, 17 निगेटिव चार्ज, बराबर है, न्यूट्रल है। अब यहां पर क्लोरीन भी अपना ऑक्टेट पूरा करना चाहता है, तो यहां पर क्लोरीन के आउटर मोस्ट सेल में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसको एक इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो जब ये एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा, जैसे कि सोडियम ने एक इलेक्ट्रॉन लूज किया, इसने ले लिया, तो इसके पास आउटर मोस्ट सेल में आठ इलेक्ट्रॉन हो गए। अब इसके पास प्रोटॉन कितना, सत्रह, इलेक्ट्रॉन कितना, अठारह, एक निगेटिव चार्ज एक्स्ट्रा हो गया। तो इस क्लोरीन के पास क्या आ गया, एक्स्ट्रा निगेटिव चार्ज आ गया। तो यहां पर जब कोई भी एटम इलेक्ट्रॉन गेन कर लेता है तो वो क्या बनाता है, अनायन फॉर्मेशन करता है, और इसको हम इस प्रकार से डिनोट करते हैं। एक इलेक्ट्रॉन गेन किया तो माइनस, और दो इलेक्ट्रॉन किया तो माइनस टू, तीन किया तो माइनस थ्री, इस प्रकार से। ये चीज नेक्स्ट चैप्टर में आप अच्छी तरीके से पढ़िएगा। तो इस प्रकार से क्या होता है, इलेक्ट्रॉन गेन और लूज करके यहां पर आयंस का फॉर्मेशन, फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो यहां पर यही चीज कहता है कि compounds composed of metal and non metal. देखिए मेटल में टेंडेंसी होती है इलेक्ट्रॉन लूज करने की और नॉन मेटल में टेंडेंसी होती है इलेक्ट्रॉन गेन करने की। तो कहता है कि the charge species are known as ions, यानी कि यहां पर Na plus क्या है, एक आयन है, Cl minus क्या है, एक आयन है, ठीक है। अब कहता है कि आयन में consist of single charge atom और group of atoms that have net charge और देम। यहां पर कहता है कि जो आयंस होते हैं वो सिंगल चार्ज एटम भी हो सकता है और ग्रुप ऑफ एटम भी हो सकता है। तो सिंगल चार्ज एटम का उदाहरण Na plus, Cl minus, ठीक है। अब ग्रुप ऑफ एटम का उदाहरण अभी मैं नीचे थोड़ी देर में दिखाऊंगा, ठीक है। कहता है कि an ion can be negatively और पॉजिटिवली चार्ज्ड। आयन निगेटिवली चार्ज भी हो सकता है, पॉजिटिवली चार्ज भी हो सकता है। कैसे हो सकता है ये हमने देख लिया। और negatively charge ion is called anion, यानी कि Cl minus क्या है, ये अनायन है, और the positively charge ion is a cation. तो Na plus क्या है, कटायन है, ठीक है। Take for example sodium chloride, वही एग्जांपल है। यहां पर पॉजिटिवली चार्ज सोडियम आयन होगा Na plus, negatively charge क्या होगा, क्लोराइड आयन होगा, ठीक है। ये तो आपने एक प्रकार से समझ लिया, देख लिया। A group of atom carrying a charge is known as polyatomic ion. यहां पर क्या होता है कभी-कभी कि कई बार यहां पर एक एटम नहीं होता है, बल्कि कई एक कंपाउंड मिलकर या फिर कई सारे atoms मिलकर एक नेट चार्ज होता है, निगेटिव या फिर पॉजिटिव। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो कैल्शियम ऑक्साइड यहां पर बात किया गया है, आयोनिक कंपाउंड का कुछ आयोनिक कंपाउंड का उदाहरण है। तो यहां पर क्या है, कैल्शियम ऑक्साइड। यहां पर आपको अगर मैं दिखाऊं तो यहां देखिए, यहां पर क्या हुआ, यहां पर आपका उदाहरण दिया गया है अमोनियम। ये क्या है, एक प्रकार का पॉलीएटॉमिक आयन है। इस ये NH3 से बनता है, तो NH3 से NH4 plus मतलब क्या, इस, इसने एक इलेक्ट्रॉन ले लिया है, ठीक है। इसी प्रकार से NO2 minus, ये क्या है, यहां पर ये कुछ पॉलीएटॉमिक आयंस के नाम है। यहां पर क्या होता है, पॉलीएटॉमिक आयन में क्या होता है, मतलब कि ये जो पूरा है ना NO3, NO3 को मिलाकर, सब atoms को मिलाकर एक निगेटिव चार्ज है, ठीक है। यहां पर SO4 2 minus मतलब कि SO4, SO4 ये पूरे को मिलाकर के यहां पर माइनस टू है, मतलब कि दो इलेक्ट्रॉन्स इन्होंने लिया है, ठीक है। इसके बाद S H S O four minus मतलब क्या, पूरा एच एस ओ फोर सबको मिलाकर यहां पर एक निगेटिव चार्ज है। ओ एच माइनस मतलब क्या, मतलब कि O और H दोनों को मिलाकर एक निगेटिव चार्ज है। ये चीज यहां पर होता है पॉलीएटॉमिक आयंस। और यहां पर मोनोएटॉमिक आयन मतलब क्या, जैसे कि यहां पर हो गया Cl minus या फिर Na plus, ये हो गया मोनोएटॉमिक आयन, और ये सारे हो गए पॉलीएटॉमिक आयन। मतलब क्या, मतलब यहां पर ये पूरा ग्रुप लूज कर रहा है इलेक्ट्रॉन या फिर इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है। जब पूरा ग्रुप लूज या गेन करेगा तब वो पॉलीएटॉमिक आयन बनाएगा, और जब यहां पर एक एटम इलेक्ट्रॉन लूज या गेन करेगा तब वो मोनोएटॉमिक आयन बनाएगा, ठीक है।
अब इन चीजों को अच्छी तरीके से आपको समझ में आएगा जब आप अगला चैप्टर पढ़ेंगे और क्लास टेंथ में जब पढ़ेंगे तो बहुत सारी बातें आपको इनमें से क्लियर हो जाएंगी। यहां पर आयोनिक कंपाउंड के नाम दिए गए हैं, कैल्शियम ऑक्साइड CaOH, ए, लिखा ही नहीं रहा, OH का होल टू, और इसके बाद मैग्नीशियम सल्फाइड है, सोडियम क्लोराइड है, ये सारी चीजें आप यहां पर देख सकते हैं। अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे हमारे सामने अगला टॉपिक है। अगला टॉपिक क्या है? Writing chemical formula, यानी कि जो यहां पर कंपाउंड बनते हैं या फिर जो यहां पर आपको आयोनिक कंपाउंड वगैरह बनेंगे, जो भी बनेंगे उनका हम नाम कैसे लिखते हैं, ठीक है। तो यहां पर <coughs> कुछ आयंस के उदाहरण दिए हैं। तो यहां पर सोडियम का Na plus, potassium K plus, silver Ag plus, copper Cu plus, magnesium, calcium, zinc, iron, सबका नाम यहां पर दिया गया। जैसे ये पॉलीएटॉमिक आयन का भी कुछ यहां पर नाम दिया गया, ठीक है। तो आइए हम क्या करते हैं, अब अगला टॉपिक पढ़ते हैं। यहां पर हम लोग क्या करेंगे, यहां पर हम लोग कंपाउंड्स का सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन करेंगे, नाम लिखेंगे कि कैसे उसको हम लोग डिनोट करते हैं, सिंबल्स कैसे बनाते हैं, ये सारी चीजें। तो सबसे पहले तो बात यह है कि केमिकल फॉर्मूला से हम क्या समझते हैं। भाई केमिकल फॉर्मूला का मतलब क्या होता है? मतलब होता है केमिकल फॉर्मूला का भाई किसी भी कंपाउंड का अगर हम लोग केमिकल फॉर्मूला लिख रहे हैं तो भाई उसके कंपोजिशन को हम लोग सिंबॉलिक रूप में रिप्रेजेंट कर रहे हैं, समझ गए? मतलब सिंबल्स के जरिए रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि उसमें कितने एटम हैं, किस प्रकार के एटम हैं, कौन से एलिमेंट का एटम है, ये सारी चीजें हम लोग क्या कर रहे हैं, सिंबल के रूप में रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। अब इसकी मदद से क्या होता है कि हम लोग बहुत सारे जो कंपाउंड्स हैं उनको आसानी से राइट कर सकते हैं, डिनोट कर सकते हैं, और हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन भी मिल जाती है कि भाई कितने एटम हैं, कौन से एलिमेंट के कितने एटम हैं, ये सारी चीजें हमें पता चल जाती हैं। अब यहां पर बात यह है कि अगर आपको यहां पर क्या करना है, आपको लिखना है, मतलब केमिकल फॉर्मूला लिखना है, तो आपको क्या पता होना चाहिए? तो आपको दो चीजें पता होनी चाहिए। पहला तो आपको सिंबल पता होना चाहिए कि जो एलिमेंट है उसका सिंबल क्या है, और दूसरा आपको पता होना चाहिए उसका कंबाइनिंग कैपेसिटी, मतलब एक प्रकार से जो वैलेंसी हम जानते हैं, वैलेंसी। अब वैलेंसी क्या होता है आपको नहीं पता होगा, अगले चैप्टर में आपको अच्छी तरीके से पता चलेगा कि वैलेंसी क्या होता है, ठीक है। वैलेंसी मतलब सिंपली समझिए कंबाइनिंग कैपेसिटी। अब इसको कैसे समझिएगा, तो इसको समझने का सिंपल तरीका है कि यहां पर जो आपके पास ये टेबल दिया गया है, इसमें यहां पर आप देख पा रहे हैं कि अलग-अलग जो एलिमेंट हैं और साथ में पॉलीएटॉमिक आयंस हैं, उनका चार्ज या फिर कंबाइनिंग कैपेसिटी दिखाया गया। जैसे सोडियम का प्लस वन, एक प्लस दिखाया गया, मतलब यहां पर सोडियम का एक कंबाइनिंग कैपेसिटी है। एक कंबाइनिंग कैपेसिटी प्लस का मतलब क्या, मतलब वो इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है, ठीक है। इसी के साथ ही पोटेशियम का प्लस, सिंगल प्लस है, ठीक है। इसी के साथ ही कॉपर का सिंगल प्लस है, यहां पर Mg टू प्लस है, मतलब यहां पर दो इलेक्ट्रॉन ये लूज करेगा, ठीक है। इसी के साथ ही इस तरफ देखिए तो इस तरफ आपको निगेटिव है, Cl माइनस है, Br माइनस है, I माइनस है, O2 माइनस है, H2 माइनस है। अब यहां पर देखिए, यहां पर एक माइनस, सिंगल माइनस का मतलब एक इलेक्ट्रॉन ये गेन करेगा। यहां पर ऑक्साइड यानी कि O2 माइनस का मतलब दो इलेक्ट्रॉन ये गेन करेगा, सल्फाइड दो है तो मतलब ये दो इलेक्ट्रॉन गेन करेगा। नाइट्राइड, ये सारे आपको एलिमेंट के नाम दिए गए हैं, आयंस के नाम दिए गए हैं, ठीक है। नाइट्राइड थ्री इलेक्ट्रॉन गेन करेगा और यहां पर पॉलीएटॉमिक आयन के आपको सिंबल्स दिए गए हैं और उनके चार्ज दिए गए हैं, ठीक है। अब यहां पर इन्हीं का यूज करके आपको क्या करना है, आपको यहां पर केमिकल फॉर्मूला लिखना है। तो आइए हम लोग क्या करते हैं, केमिकल फॉर्मूला लिखते हैं। किसका केमिकल फॉर्मूला? इन्हीं में से कुछ कॉम्बिनेशन बनाते हैं और केमिकल फॉर्मूला लिखते हैं। जैसे सबसे पहले हम लोग सोडियम से शुरू करते हैं। अब यहां पर देखिए जो ये कॉम्बिनेशन बनेगा ये बनेगा आपको एक प्रकार का आयोनिक कंपाउंड, मतलब कि जो कंपाउंड, जिस प्रकार के कंपाउंड की बात कर रहे हैं उसको कहते हैं आयोनिक कंपाउंड या फिर इलेक्ट्रोवैलेंट कंपाउंड। अब ये क्या होता है, कैसे काम करता है, ये आप क्लास टेंथ में पढ़िएगा, यहां पर आपको नहीं पढ़ना है, बस ये जान लीजिए, ठीक है। तो यहां पर क्या होता है, एक आपका मेटल होगा, ये सारे क्या है मेटल, मतलब जो पॉजिटिवली चार्ज वाले हैं वो क्या है मेटल, क्योंकि मेटल की टेंडेंसी होती है इलेक्ट्रॉन लूज करने की। और वहीं इस तरफ आपको नॉन मेटालिक एलिमेंट, यहां पर देखिए टाइटल भी लिखा हुआ है नॉन मेटालिक एलिमेंट। तो नॉन मेटालिक एलिमेंट जो होते हैं उनमें क्या होता है, इलेक्ट्रॉन गेन करने की कैपेसिटी होती है, टेंडेंसी होती है कि भाई उनको इलेक्ट्रॉन चाहिए एक, ठीक है। जब ये दोनों आपस में मिलते हैं तभी क्या बनता है, इलेक्ट्रोवैलेंट कंपाउंड बनता है। और इन्हीं दोनों को मिलाकर हमें कंपाउंड बनाना है और उन्हीं का नाम लिखना है। अब जैसे यहां पर सबसे पहले हम लोग सोडियम लेते हैं और सोडियम के साथ हम लोग क्या लेंगे, क्लोराइड लेंगे। क्यों भाई, आपको पता है NaCl chapter में कई बार हमने नाम लिया है। तो यहां पर हम लोग का क्या है, सोडियम, सोडियम Na, और यहां पर क्लोरीन का Cl, Na के ऊपर प्लस एक है और Cl के माइनस ऊपर माइनस एक है। इनका नाम हम लोग कैसे लिखेंगे, कंपाउंड कैसे फॉर्मेशन करेंगे, तो यहां पर Na का आपको प्लस एक, मतलब कि एक सिंगल प्लस से मतलब एक इसका क्या है, कंबाइनिंग कैपेसिटी है। क्लोरीन का सिंगल माइनस है तो इसका भी एक कंबाइनिंग कैपेसिटी है, ठीक है। ये दोनों क्लियर हो गए, ये दोनों बातें। अब यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर अगर हम लोग आगे देखते हैं तो ये वाला एक यहां चला जाएगा और ये वाला एक इसके नीचे चला जाएगा। तो कैसे हम लोग लिखेंगे, Na1 और साथ में Cl1, इस प्रकार से। अब यहां पर अगर हम लोग ध्यान दें तो यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर जो वैलेंसी है उसको एक्सचेंज हम लोग कर रहे हैं, कंबाइनिंग कैपेसिटी हम लोग बदल देते हैं। Na वाला का कंबाइनिंग कैपेसिटी यहां लिख देते हैं और इसका कंबाइनिंग कैपेसिटी हम लोग यहां लिखते हैं। मतलब क्या, और यहां पर आपको क्या हो रहा है, मेटल नॉन मेटल जब आपस में मिल रहे हैं तो इनकी कंबाइनिंग कैपेसिटी को हम लोग एक्सचेंज करके लिख देते हैं और इसी प्रकार से हम लोगों का ये NaCl जो है वो फॉर्मूला बन जाता है, केमिकल फॉर्मूला। अब यहां पर देखिए बोलेगा सर Na1Cl1 हम लोग क्यों नहीं लिख रहे हैं, क्योंकि भाई एक है, सिंगल है, तो उसमें वन लिखने की जरूरत नहीं होती है, समझ गए। तो यहां पर NaCl क्या बन गया हमारा, यहां पर कंपाउंड बन गया। अब इसी को और अगर हम लोग देखें तो और भी कई सारे यहां पर कंपाउंड बन सकते हैं। तो कौन-कौन सा कंपाउंड बनेगा ये जरा सा हम लोग देख लेते हैं।
एक सेकेंड। तो यहां पर अगर दूसरे कंपाउंड की अगर हम लोग बात करें तो यहां पर दूसरा कंपाउंड क्या बनेगा, जैसे कि हम लोग क्या ले लेते हैं, सोडियम ऑक्साइड ले लेते हैं। यहां पर O है ऑक्साइड, तो सोडियम का क्या हो गया, Na हो गया, यहां पर प्लस है, ऑक्साइड में क्या है, टू माइनस है, तो यहां पर O, यहां पर टू माइनस है, ठीक है। तो Na plus का वन हमने लिख दिया, टू माइनस का टू लिख दिया, इन दोनों को कंबाइन करेंगे तो कैसे कंबाइन करेंगे, इसका वाला चार्ज इस पर डाल देंगे और इसका वाला कंबाइनिंग कैपेसिटी इस पर डाल देंगे, मतलब टू कहां चल जाएगा, Na2 हो जाएगा और O के ऊपर एक आ जाएगा, तो सिंगल O। तो ये हमारा क्या बन गया फॉर्मूला, सोडियम ऑक्साइड का बन गया। इसी प्रकार से सोडियम हाइड्रोक्साइड की बात करें तो हाइड्रोक्साइड कहां है भाई, तो हाइड्रोक्साइड यहां है, पॉलीएटॉमिक आयन में है, ठीक है। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड अगर हम लोग यहां पर बना रहे हैं तो ये कैसे बनेगा, तो यहां पर सोडियम के ऊपर आपको प्लस चार्ज हो गया और यहां पर हाइड्रोक्साइड मतलब OS, OH और इसके ऊपर पूरा के ऊपर माइनस चार्ज। तो यहां पर पॉलीएटॉमिक आयन के बारे में आपको यह ध्यान रखना है कि जो पॉलीएटॉमिक आयन होता है उस पे जो चार्ज होता है वो कंप्लीट पे होता है, मतलब कि यहां पर माइनस जो चार्ज है वो O और H दोनों कंबाइंड हैं और उन दोनों पर चार्ज है, दोनों में से अलग किसी एक के ऊपर नहीं है। तो इसका कैसे हम लोग लिखेंगे, Na का क्या हुआ चार्ज वन, OH का क्या हुआ वन, निगेटिव पॉजिटिव की बात नहीं है, तो इनको क्या करेंगे, एक्सचेंज कर देंगे, तो क्या हो जाएगा, NaOH हो जाएगा। ऐसे सिंपली लिख देंगे तो हमारा काम चल जाएगा और ये हमारा NaOH का सोडियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला हो गया, ठीक है। अब इसी के बाद अगर हम लोग आगे बढ़ें और कुछ दूसरे नाम अगर हम लोग ले लेते हैं तो दूसरा नाम यहां पर क्या होगा, मान लीजिए सोडियम सल्फेट हो गया, सोडियम का Na हो गया, Na के ऊपर प्लस चार्ज, सल्फेट मतलब SO4 और SO4 के ऊपर क्या चार्ज हो जाएगा, टू हो जाएगा। यहां पर आपको टू माइनस आ जाएगा, टू माइनस, ठीक है। अब इसको ऐसे ब्रैकेट में लेना है, क्यों भाई, क्योंकि SO4 क्या है, एक प्रकार का यहां पर हमारा पॉलीएटॉमिक आयन है सल्फेट, SO4 two minus, ठीक है। अब इसी को अगर आप कंबाइन कर दें, फिर से वैसे ही करें तो Na plus का वन चार्ज, SO4 का टू चार्ज, ये एक्सचेंज हो गए तो Na क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा और SO4 यहां पर हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा फॉर्मूला बन गया किसका, सोडियम सल्फेट का, ठीक है। इसी प्रकार से अगर हम लोग यहां पर और भी कई कॉम्बिनेशन बना सकते हैं और कॉम्बिनेशन बनाकर हम लोगों का क्या हो जाएगा, यहां पर कंपाउंड, कंपाउंड का केमिकल फॉर्मूला हम लोग बना सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ एग्जांपल मैंने यहां से दे दी, मतलब कि यहीं से आपको क्या करना है, इसी प्रकार से आपको क्या पता होना चाहिए, पहला तो फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, सोडियम का Na होता है, पोटेशियम का K होता है, सिल्वर का Ag होता है, कॉपर का Cu होता है और यहां पर ब्रोमाइड का Br होता है, आयोडाइड, ये सारे आपको क्या है, आयंस के नाम लिखे गए हैं, ठीक है।
तो ये आपको यहां पर नाम पता होंगे और इनके फॉर्मूले पता होंगे, चार्ज क्या है यानी कंबाइनिंग कैपेसिटी क्या है यह आपको पता होगा, आप आसानी से यहां पर चीजें बना सकते हैं। अब यहां पर आपको क्या दिया गया है, कुछ आपको रूल्स दिए गए हैं जो कि आपको फॉलो करने हैं। वो रूल्स तो मैंने आपको ऐसे ही बता दिए, लेकिन यहां पर आप चाहे तो मैं पढ़ा देता हूं। यहां पर जैसे सबसे पहले कहता है कि जो वैलेंसीज हैं या फिर जो चार्ज हैं आयन के ऊपर वो बैलेंस होने चाहिए। मतलब कि यहां पर जैसे C और Cl4 है तो इनका बैलेंस होना चाहिए। बैलेंस मतलब क्या? मतलब कि यहां पर कोई भी चार्ज बचना नहीं चाहिए, सब न्यूट्रलाइज हो जाने चाहिए। मतलब क्या, इस प्रकार से आपको बॉन्ड बनाना है कि यहां पर कोई भी वैलेंसी बचे नहीं, सब वैलेंसी कैंसिल आउट हो जाए, ठीक है। आगे यहां पर कहता है कि when a compound consist of metal and non metal, the name of और symbol of the metal is written first. जब भी हम लोग मेटल और नॉन मेटल का कंपाउंड बनाते हैं और उसका नाम लिखते हैं तो हमेशा हम लोग मेटल का नाम पहले लिखेंगे। तो ऊपर आपने देखा था कि यहां पर मैं क्या कर रहा था, यहां पर मैं बार-बार सोडियम पहले लिख रहा था। तो सोडियम पहले क्यों लिख रहा था? क्यों-, क्योंकि सोडियम एक मेटल है और यहां पर जो हाइड्राइड है, क्लोराइड है, ब्रोमाइड है, आयोडाइड है, ऑक्साइड है, सल्फाइड है, ये सारे क्या हैं? ये सारे नॉन मेटल हैं। समझ गए? तो जब भी इनका हम लोग नाम लिखेंगे तो पीछे लिखेंगे, पहले किसका लिखेंगे? पहले यहां पर हम लोग मेटल का लिखेंगे। जैसे सोडियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड क्यों? क्योंकि सोडियम मेटल है, क्लोराइड हमारा नॉन मेटल हो गया। इसी प्रकार से सिल्वर आयोडाइड, तो यहां पर सिल्वर क्या हो गया? मेटल हो गया, आयोडाइड हमारा नॉन मेटल हो गया। तो मेटल का नाम हम लोग पहले लिखते हैं, मेटल का सिंबल भी पहले लिखते हैं और यहां पर नॉन मेटल का हम लोग बाद में लिखते हैं। समझ गए? तो ये आपका रूल, ये तो आपको पता ही चल गया होगा, बहुत ही सिंपल सा है। अब यहां पर आगे एक और रूल है जो कि बेसिक रूल है, जो कि आपने अभी जान लिया है, वो ये है कि जब हम लोग पॉलीएटॉमिक आयंस के साथ कंपाउंड फॉर्मेशन करते हैं तो यहां पर जो आयंस का नंबर है वो कंपाउंड जो भी कंपाउंड होता है उसमें इनक्लोज करके हम लोग लिखते हैं ब्रैकेट में। जैसे कि अगर हम लोग यहां पर लिखें calcium hydroxide, calcium hydroxide, hydroxide, ठीक है, तो यहां पर कैल्शियम हो गया, कैल्शियम के ऊपर दो प्लस चार्ज है और OH यहां पर हो गया, ठीक है। तो यहां पर जब हम लोग इसका नाम लिखेंगे टू और वन, तो ये क्या होंगे? एक्सचेंज होंगे। तो क्या हम लोग लिखेंगे? C O C A O H का होल टू, ये नाम लिखेंगे। टू हम लोग लिखेंगे तो O और H को आपस में क्या करेंगे? एक साथ लिखेंगे, ब्रैकेट करके लिखेंगे, ठीक है। इसी प्रकार से अगर हम लोग देखें तो एल्यूमिनियम और साथ में हम लोग क्या लिखते हैं? हाइड्रोक्साइड, OH लिखते हैं। तो यहां पर हम लोग का एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, एल्यूमिनियम का चार्ज कितना होता है? तीन होता है और हाइड्रोक्साइड का वन होता है। यहां पर वन हो गया, यहां पर थ्री हो गया। तो हम लोग का नाम कैसे लिखाएगा, सिंबल कैसे लिखाएगा? ए एल ओ एच और साथ में थ्री, ये हम लोग का एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड हो गया। तो यहां पर यही कहता है कि जो पॉलीएटॉमिक आयंस होते हैं इनका जब मिलाकर कंपाउंड बनता है तो जो पॉलीएटॉमिक आयन होता है उसके ऊपर जो चार्ज होता है उसको हम लोग ब्रैकेट में लिखते हैं।
अब यहां पर जैसे उदाहरण के लिए एक उदाहरण मैं देना चाहता हूं, NaOH। NaOH में हम लोग यहां पर कोई भी ब्रैकेट नहीं लगाते हैं। OH जो है वो क्या है, पॉलीएटॉमिक आयन का उदाहरण है। लेकिन OH में हम लोग ने ब्रैकेट क्यों नहीं लगाया, क्योंकि वो सिंगल संख्या में प्रेजेंट होता है। जब सिंगल प्रेजेंट होगा तब हम लोग ब्रैकेट नहीं लगाएंगे। अगर यहां पर दो या तीन होते तो हम लोग क्या करते, ब्रैकेट लगाते, ठीक है। अब यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर आपको कुछ आगे उदाहरण भी दिए गए हैं। उदाहरण आपको सिंपल कंपाउंड्स के दिए गए हैं, जैसे कि यहां पर आप लोग देखिए HCl का हाइड्रोजन क्लोराइड का दिया गया है। हाइड्रोजन का वैलेंसी कितना वन, क्लोरीन का कितना वन, तो यहां पर एक्सचेंज कर दिया तो क्या बन गया, HCl बन गया, ठीक है। इसके बाद यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर आगे इसके बाद है हाइड्रोजन और सल्फर। हाइड्रोजन का कितना वन, सल्फर का कितना दो, दोनों एक्सचेंज हो गए। ऐसे एक्सचेंज करने के बाद क्या हो गया, H2S बन गया। यह भी फॉर्मूला हो गया, सिंपल सा फॉर्मूला है। इसके बाद आगे बढ़ें तो आगे हमारे पास क्या फॉर्मूला है, आगे यहां पर फॉर्मूला है कार्बन टेट्राक्लोराइड है। यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर कार्बन का क्या, कार्बन का वैलेंसी चार होता है, ठीक है, और साथ में क्लोरीन का वैलेंसी वन होता है। इसको हम लोग एक्सचेंज कर देंगे तो CCl4 यहां पर हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर आगे आपके सामने क्या है, मैग्नीशियम क्लोराइड। मैग्नीशियम का दो होता है वैलेंसी, दो इसके ऊपर चार्ज पार्टिकल चार्ज होता है और यहां पर क्लोरीन के ऊपर एक होता है, तो इसको भी एक्सचेंज करेंगे, क्या बन गया, MgCl2 बन गया। सिंपल सी बात है, जो चीज हमने पढ़ा वही चीज यहां पर दिया गया है, बहुत ही सिंपल है यहां पर केमिकल फॉर्मूला बनाना, ठीक है। तो यहां पर आगे बढ़ें तो आगे यहां पर आपको कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं, जैसे एल्युमिनियम ऑक्साइड, हम लोगों ने एल्युमिनियम ऑक्साइड को देख लिया। एल्युमिनियम के ऊपर क्या है, यहां पर तीन चार्ज है और यहां पर ऑक्सीजन के ऊपर दो चार्ज है, ऐसे चेंज कर दो, ठीक है। अब देखिए यहां पर आप किताब में देख रहे हैं कि पॉजिटिव और निगेटिव दिखाया गया है। मैंने यहां पर जब आपको सिखाया तो वहां पर नहीं बताया था, क्यों? क्योंकि आपको पता है, क्या पता है कि भाई देखो हम लोग जब भी नाम लिखते हैं यहां पे कंपाउंड बनाते हैं तो मेटल पहले लिखते हैं, एल्युमिनियम मेटल है, ठीक है। अब जो मेटल होता है उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है, तो तीन क्या होगा, हमेशा पॉजिटिव ही होगा और दो हमेशा निगेटिव होगा। क्यों? क्योंकि जो बाद में लिखा गया है वो नॉन मेटल है, नॉन मेटल में इलेक्ट्रॉन गेन करने की टेंडेंसी होती है और गेन करने की टेंडेंसी होती है, इसका मतलब क्या, निगेटिव चार्ज होता है। मेटल में इलेक्ट्रॉन लूज करने की टेंडेंसी होती है, मतलब क्या, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है। हमेशा पहले पॉजिटिव आपको दिखेगा, निगेटिव इस तरफ दिखेगा। और इसको हम लोग एक्सचेंज करेंगे तो क्या बनेगा, Al2O3 बन जाएगा। ये हमारा क्या हो गया, एल्युमिनियम ऑक्साइड का फॉर्मूला बन गया, ठीक है। इसके बाद अगर हम लोग आगे देखें तो आगे हमारे सामने क्या है, formula of calcium oxide Ca2O। अब यहां पर एक उदाहरण दिया गया Ca2O2। ये अब उदाहरण क्या है, यहां पर क्या सीखना है, देखिए यहां पर Ca के ऊपर दो चार्ज और ऑक्सीजन के ऊपर भी दो चार्ज। अब इनको हमने एक्सचेंज किया तो क्या बन गया, C A two O two इस प्रकार से बन गया। लेकिन यहां पर क्योंकि दो दो दोनों में हैं तो इनको कैंसिल करके सिंपली हम लोग सी ए ओ लिख देते हैं। इस प्रकार से हमारा फॉर्मूला बन जाता है जब वैलेंसी सेम होती है। चाहे तो यहां थ्री भी होता ना दोनों में, तो दोनों का थ्री कैंसिल हो जाता, दोनों का थ्री कैंसिल होकर क्या हो जाता, यहां पर हम लोगों का वैलेंसी कैंसिल होकर सिंपल बन जाता फॉर्मूला, मतलब कि यहां पर सी ए ओ हो जाता। चाहे यहां पर दो दोनों में जो भी सेम रहे, जैसे वन रहेगा तो भी सी ए ओ हो जाएगा, दो रहेगा तो भी सी ए ओ हो जाएगा, दोनों में अगर तीन रहेगा तो भी सी ए ओ हो जाएगा। मतलब इस प्रकार से कैंसिल आउट हो जाता है अगर वैलेंसी सेम होता है तो, ठीक है। अब यहां पर कुछ आपको उदाहरण दिए गए हैं, किसके उदाहरण दिए गए हैं, यहां पर आपको पॉलीएटॉमिक आयन के उदाहरण दिए गए हैं जो कि हमने देख लिया। Na के ऊपर वन चार्ज हो गया, NO3 के ऊपर वन चार्ज हो गया, NaNO3। अब यहां पर हमने NO3 को ब्रैकेट में क्यों नहीं लिखा, क्योंकि NO3 single है, वहां पर आपको दो या तीन नहीं है। इसी प्रकार से यहां पर देखिए, यहां पर कैल्शियम और हाइड्रोक्साइड आ गया, Ca के ऊपर यहां पर दो चार्ज है और साथ में OH के ऊपर वन चार्ज है। यहां पर जब हमारा CaOH का होल टू बनेगा ना, तो यहां पर हम लोग ब्रैकेट में लिखेंगे, क्यों? क्योंकि यहां पर दो चार्ज आ गया है इसलिए। अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे यही सारी बातें बताई गई हैं जो कि यहां पर आपने क्या देखा है, जो मैंने आपको बता दिया है वही चीज लिखा हुआ, जो अभी तुरंत मैंने बोला वही चीज लिखा हुआ है कि भाई देखो यहां पर जब हमारा पॉलीएटॉमिक आयन होता है वहां पर मल्टीपल चार्जेस होते हैं तब उसको ब्रैकेट में लिखते हैं, अगर मल्टीपल चार्ज नहीं है तो हम लोग क्या करेंगे, ब्रैकेट में नहीं लिखेंगे। तो यहां पर कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि आपको फॉर्मूला लिखने के लिए बोला जा रहा है, फॉर्मूला यहां पर आप लिख सकते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं अगले टॉपिक के ऊपर। अगला टॉपिक हमारा कौन सा है, वो है molecular mass. Molecular mass क्या होता है? अब यहां पर अभी तक हमने क्या पढ़ा है, ATOMIC MASS के बारे में पढ़ा है कि मतलब किसी भी एटम का मास हम लोग कैसे कैलकुलेट करते हैं, कैसे उसके लिए यूनिट वगैरह हम लोग लेते हैं, ये सारी चीजें हम लोग पढ़ चुके हैं। यहां पर कहता है कि in section 3.2.2 we discussed the concept of atomic mass, this concept can be extended to calculate molecular mass. अब यहां पर कहता है कि ATOMIC MASS के बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया, उसका कंसेप्ट समझ लिया, उसी कंसेप्ट का यूज करके हम लोग किसी भी molecule का मास निकाल सकते हैं और वही मास यहां पर हमें कैलकुलेट करना है। कहता है कि the molecular mass of substance is the sum of atomic masses of all the atoms in the molecule of the substance. यानी कि अगर किसी भी molecule का हमें molecular mass निकालना है तो उसके अंदर जितने भी atoms हैं उनका मास अगर हम लोग जोड़ दें तो हमें क्या मिल जाएगा, molecular mass मिल जाएगा। ठीक है, It is therefore the relative mass of a molecule expressed in atomic mass unit. मतलब कि यहां पर जो हम लोग molecule है उसका रिलेटिव मास यहां पर बता रहे हैं ATOMIC MASS यूनिट में। मतलब कि जिस प्रकार से जिस यूनिट में हम लोग एटम का मास निकालते हैं उसी यूनिट में हम लोग molecule का मास भी बता रहे हैं। जैसे उदाहरण के लिए यहां पर क्वेश्चन दिया गया है, क्वेश्चन क्या कहता है, बोलता है कि calculate the relative molecular mass of H2O।
तो यहां पर आपको H2O का मास निकालना है। तो H2O में आपको क्या है, H2O में हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है। हाइड्रोजन का मास कितना, वन यूनिट, ऑक्सीजन का मास कितना, 16 यूनिट। तो यहां पर H2O में कितने हाइड्रोजन, तो यहां पर दो इंटू वन, और साथ में यहां पर ऑक्सीजन कितना, तो यहां पर 16 इंटू वन। तो यहां पर कुल मिलाकर कितना मास हो गया, 18 यूनिट मास हो गया। यही चीज यहां पर कैलकुलेशन है। इसके बाद यहां पर अगर हम लोग देखें तो HNO3 के बारे में कैलकुलेशन करने के लिए बोलता है। HNO3 में क्या है, H है, N है और O है। हाइड्रोजन का मास वन, नाइट्रोजन का मास 14 और साथ में यहां पर हमारा ऑक्सीजन का मास 16। तो ये हमारा क्या हो गया, हो गया, ठीक है। हाइड्रोजन कितना, आ, हमारा एक है, तो एक इंटू एक प्लस में नाइट्रोजन कितना, एक है, वन इंटू फोर्टीन, और साथ में ऑक्सीजन कितना है, तीन, तीन इंटू यहां पर सिक्सटीन। तो यहां पर क्या हो गया, यहां पर आपका वन प्लस फोर्टीन प्लस में हमारा 48 हो गया। तो ये कितना हो गया, 63 यूनिट। इस प्रकार से आप लोग किसी भी molecule का molecular mass निकाल सकते हैं, उसमें जितने भी atoms हैं उनके atomic mass की मदद से, ठीक है। यही होता है molecular mass. अब इसके बाद है formula mass यूनिट। तो भाई ये molecular mass जैसा ही है, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस। क्या डिफरेंस है समझ लेते हैं, इसके लिए पढ़ लेते हैं इसको। कहता है कि the formula unit mass of a substance is sum of the atomic masses of all metals atoms in a formula unit of a compound. Formula unit mass is calculated in the same manner as we calculate the molecular mass. Simple सी बात है भाई, जिस प्रकार से हम लोग molecular mass कैलकुलेट करते हैं उसी प्रकार से हम लोग क्या करते हैं, फॉर्मूला यूनिट मास कैलकुलेट करते हैं। तो भैया डिफरेंस क्या है, तो यहां पर कहता है कि the only difference is that we use the word formula unit for those substances whose constituent particles are ions. अब यहां पर कहता है कि यहां पर हम लोग क्या करते हैं, यहां पर हम लोग फॉर्मूला यूनिट शब्द का इस्तेमाल करते हैं उन सब्सटेंसेस के लिए जिनका कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल क्या हो, आयंस हो। समझ गए। एग्जाम्पल के लिए सोडियम क्लोराइड हो गया। सोडियम क्लोराइड में हम लोग फॉर्मूला यूनिट निकालेंगे, फॉर्मूला यूनिट मास निकालेंगे। तो फॉर्मूला यूनिट क्या है, NaCl। NaCl का हम लोग उसी प्रकार से मास निकालेंगे जैसे हम लोगों ने molecular mass निकाला था। वही प्रकार से यहां पर Na का क्या है, 23 मास, atomic mass, और साथ में क्लोरीन का atomic mass 35.5 है। कैलकुलेट करके यहां पर 58.5 कैलकुलेट कर दिया, वही कैलकुलेशन हो गया। और यहां पर जैसे CaCl2 का यहां पर कैलकुलेशन बोलता है, Ca का यहां पर क्या है, यहां पर आपको 20 हो गया, जो Ca का atomic mass है वो आपको क्या हो गया, 40 हो गया, और साथ में यहां पर हमारा Cl का 30.5 है, इंटू टू हो गया, आसानी से 111 यूनिट हो गया। इस प्रकार से फॉर्मूला यूनिट मास निकालते हैं भाई, वही चीज है, molecular mass है और molecular mass जैसे ही हम लोग फॉर्मूला यूनिट मास निकालते हैं, ज्यादा कुछ फर्क इसमें है नहीं। अब यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं जिसमें कि आपको molecular mass निकालने के लिए कहता है H2 का, O2 का, Cl2, CO2, CH2, C H four, C two H six, ये सारी चीजों का आसानी से आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। भाई आपको अगर ATOMIC MASS कैलकुलेट करने पता है कि कैसे वो कैलकुलेशन होता है, याद है कि किस एटम का कितना मास है, तो उससे molecular mass, formula unit mass आसानी से आप कैलकुलेट कर सकते हैं, ज्यादा कोई इसमें टफ कंसेप्ट है नहीं, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़े तो यहां पर हमारा ये चैप्टर खत्म होता है। यहां पर समरी वगैरह है, आप चाहें तो पढ़ लें, फिर इसके बाद एक्सरसाइजेज हैं। तो मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में अगले चैप्टर के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।